Hello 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 and जय हिंद student, welcome back to your own channel sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. और आपके लिए है ये चैप्टर Current Electricity. फिजिक्स का सिर्फ यही एक चैप्टर लास्ट हमने करंट सेशन के अकॉर्डिंग नहीं दिया था आपको। जी हां, आपके सारे मेजर सब्जेक्ट्स यहीं कवर हो रहे हैं एकमात्र चैनल में, और वो है आपका प्यारा sir tarun rupani. आपके डेडिकेटेड यस वीडियोस इस पे आ रहे हैं, आपके कमेंट्स, आपके सजेशंस के अकॉर्डिंग हम बना रहे हैं। हमने फिजिक्स के हर एक चैप्टर का न्यूमेरिकल, हर एक चैप्टर का थ्योरी चैप्टर अलग अलग बनाया है। अब आप कहेंगे सर हमें पढ़ना है फोर्स का न्यूमेरिकल, तो मैंने कहा था बस आप एक काम करिए, लिखिए numerical on force by sir Tarun Rupani या force numerical by sir Tarun Rupani, आपको फोर्स चैप्टर का न्यूमेरिकल मिल जाएगा। इसी तरीके से कैलोरीमेट्री पे निकालना है न्यूमेरिकल, यही ट्रिक अपनाइए, लिखिए calorimetry numericals by sir Tarun Rupani. कहां लिखेंगे? अरे गूगल में लिख दो, क्योंकि आपके गूगल सर आपके लिए सारे मेजर सब्जेक्ट्स को एक जगह कवर कर रहे हैं और मैंने ही डेडिकेटेड बुकलेट आपके लिए इंट्रोड्यूस की है। हाँ, मैं बहुत कोशिश करता हूं कि आपको, मेरे सुपरस्टार्स को the best of the best content मिल पाए, और इसीलिए मैंने आपके लिए ही सैंपल पेपर डिजाइन किया है। ये sample paper as per the latest board है और आपके लिए आपके सारे मेजर सब्जेक्ट्स एक जगह आ रहे हैं। यस, इंडिया के हिस्ट्री में हमने आईसीएसई बोर्ड की हिस्ट्री में कोई भी एक पब्लिशर या कोई भी एक ऐसी बुकलेट नहीं है जो सारे सारे सैंपल पेपर्स को एक जगह ले आए। तो हमने 40 सैंपल पेपर्स आपके लिए एक सैंपल पे ले आए हैं। हाँ, वो सिंगल सैंपल पेपर आपके गूगल सर का बना हुआ है, आपके लिए वो बनाया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का चैप्टर है Current Electricity. आपको बस इतना ही कहना है मेरे सुपरस्टार्स कि मैं आपके लिए सतत लगातार तैयारी कर रहा हूं, प्रयास कर रहा हूं कि to give you the 100%, क्योंकि मैं जानता हूं यू डिजर्व द बेस्ट, क्योंकि आप हैं the best of the best. और इस सेशन को 2024 को हमें सबसे बेस्ट बनाना है अपनी लाइफ का, और इसी चैलेंज के साथ मैं और आप डटे रहेंगे, खूब सारे प्रैक्टिस पेपर्स करेंगे, खूब सारे न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, एमसीक्यू सेशंस करेंगे, वो सब करेंगे जो आपके साथ आपके सजेशन से आने वाला है। हाँ, मैं आपके सजेशंस को पोल में डालूंगा और जैसा आप कहेंगे वैसा ही हम तैयारी करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। जब हम बात करते हैं करंट की, तो आपको बिजली जो आपके घर में आ रही है उसकी याद आ रही होती है। वैसे वो Electricity है, तो Electricity दो टाइप की है, एक स्टैटिक Electricity है और एक Current Electricity है। जब हम बात करते हैं स्टैटिक Electricity की, तो उसमें मोशन या मूवमेंट ऑफ चार्ज नहीं होता है। मत, मतलब मतलब जैसे एग्जांपल देता हूं कि आपके पास आपका स्केल है, आप अपने स्केल को अपने हाँ रूलर को अपने बाल में रफ हेयर में बस ऐसे क्या करो, रब कर लो और पास में बिट्स ऑफ पेपर ले आओ। क्या होता है? पेपर अट्रैक्ट करता है, करता है कि नहीं करता है? तो कैसे करता है? क्योंकि ये जो दो बॉडीज हैं चार्ज्ड हो गई हैं, बट क्योंकि ये चार्ज मूव नहीं करता है, फ्लो नहीं करता है, तो ये स्टैटिक Electricity है। पर हमारा चैप्टर है Current Electricity का, अर्थात मूविंग चार्ज का, एक ऐसा एक ऐसा Electricity जिसमें फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने वाला है, चार्जेस मूव करने वाले हैं। चलिए समझते हैं सबसे पहले चार्ज क्या है, फिर आगे बढ़ेंगे। तो जब हम बात करते हैं चार्ज की, तो चार्ज वो फिजिकल प्रॉपर्टी है मैटर का, ध्यान दीजिएगा, चार्ज फिजिकल प्रॉपर्टी है एक मैटर का, which causes it to experience force. Charge की वजह से उस पर फोर्स लगता है। किसी भी बॉडी पर अगर कोई फोर्स लग रहा है वो चार्ज की वजह से है, तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड आने पर अगर हो रहा है तो इसका मतलब है कि वो बॉडी चार्ज्ड है। If a body, if a matter is placed in an electromagnetic field and it experiences a force, it experiences a pull or a push, then it is said to be charged. अगर उस पर कुछ भी इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, एकदम स्टिफ है वो पार्टिकल, न मूव कर रहा है, तो इसका समझ जाओ कि उसमें चार्ज नहीं है। क्लियर? चार्ज दो टाइप के होते हैं, positive charge, negative charge. Positive charge, negative charge को एग्जांपल से समझाते हैं। जब हम बात करते हैं दो नॉन कंडक्टिंग बॉडी की, याद रखिएगा नॉन कंडक्टिंग बॉडी का एग्जांपल हमने लिया है ग्लास और सिल्क। एक ग्लास रॉड है मेरे पास, मैं अज्यूम कर रहा हूं ये मेरे पास ग्लास रॉड है, हाँ, इस बोर्ड का स्टाइलस, इसको सिल्क के क्लॉथ से रब करते हैं। चलो एग्जांपल के रूप में मैं सिल्क का क्लॉथ ले लेता हूं। एक सिल्क के क्लॉथ से इसको क्या करते हैं, रब कर देते हैं। तो इससे क्या हो जाएगा, ग्लास will become positive, क्योंकि ये अपने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, और ये जो सिल्क होगा, हाँ हाँ, ये जो सिल्क होगा ये बन जाएगा क्या, नेगेटिव, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। तो चार्जेस मिल गए, पॉजिटिव और नेगेटिव। पॉजिटिव में इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा और नेगेटिव में इलेक्ट्रॉन का गेन होगा। क्लियर है? अब आता है चार्ज को मेजर किसमें करते हैं, तो चार्ज को मेजर करते हैं कोलूम में। सिंबल के रूप में चार्ज का सिंबल है क्यू, ठीक है, स्मॉल क्यू भी लिख सकते हैं। तो चार्ज का एसआई एसआई यूनिट है कोलूम। अब चार्ज को मेजर कैसे करते हैं, तो चार्ज का फॉर्मूला है, क्यू का फॉर्मूला है plus minus N E. Plus होगा तो एक्सेस और माइनस होगा तो डेफिसिट। तो प्लस माइनस एन ई, यहां एन क्या है, ये एन क्या है, तो एन इसमें है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, कितने इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं, और ई क्या है, एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज। एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज फिक्स है, आप याद कर लें तो बहुत अच्छा होगा। और वो चार्ज है कितना, 1.6, 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज इतना है, तो यहां पर जितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, इससे आपका चार्ज आ जाएगा। क्लियर है? एक नॉन कंडक्टर में जो करंट को पास न करने दे, जिसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स ना हो, वो नॉन कंडक्टर है। जैसे मैं एग्जांपल दे दूं आपको, वुड की बात कर सकते हैं, क्या वुड की बात कर सकते हैं, प्लास्टिक की बात कर सकते हैं। आप बताइए दो नॉन कंडक्टर्स मुझे, मैंने दो बता दिए, दो आप बताइए नॉन कंडक्टर्स। जरा अपना आसपास देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। आप अपने पैरों पे देखिए, पैरों के नीचे देखिए, कुछ आपने पहना हुआ है, हाँ आपका स्लीपर लेदर का बना हुआ है, वो नॉन कंडक्टर है, वुड नॉन कंडक्टर है। तो नॉन कंडक्टर आपको बताना है दो नॉन कंडक्टर, और मैं बता रहा हूं अब कंडक्टर। कंडक्टर वो है जिसमें चार्जेस फ्लो कर सकते हैं, करंट फ्लो कर सकती है। क्यों फ्लो कर पाती है? क्योंकि इसके अंदर, इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसीलिए ये फ्लो कर पाते हैं। समझ गए? और कंडक्टर का एग्जांपल तो आप दे ही सकते हैं। मेटल्स आप सबसे अच्छे कंडक्टर्स होते हैं, जानते ही हैं। अब बारी आती है शब्द करंट की। चार्ज समझ में आ गया, तो चार्ज वो फोर्स है जो बॉडी के अंदर होता है, ठीक है, जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में वो पुश या पुल महसूस करते हैं, फोर्स महसूस करते हैं। जो चार्ज के बाद करंट क्या है? Rate of flow of charge. अब चार्ज में तो क्या होगा, बॉडी के इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं, ये तो हमने डिस्कस कर लिया था। पर रेट क्या है? रेट मतलब होता है अपॉन टाइम। जब भी किसी का रेट शब्द इस्तेमाल हो, जब भी किसी में क्या वर्ड इस्तेमाल हो, रेट, जैसे स्पीड है ना, तो speed is rate of distance, distance upon time. समझ गए? जब भी अपॉन टाइम किसी को कर दोगे तो उसका रेट बन जाता है। क्या चीज? रेट का मतलब होता है अपॉन टाइम, टाइम से किसी वेरिएबल को डिवाइड कर दो। तो किसको डिवाइड करना है इस बार? चार्ज को। सो फॉर्मूला बन गया आई, ये सिंबल है करंट का, is equal to charge divided by time. ये क्यू क्या है? चार्ज है, और चार्ज को मेजर करते हैं कोलूम में। तो इसका मतलब होगा कोलूम, और टाइम का एसआई यूनिट है second. So coulomb per second and that is called as ampere. Andre Ampere के नाम से, जो एक साइंटिस्ट है, उनके नाम से ये एम्पियर यूनिट बनाया गया है। ए सिंबॉलिकली लिखा जा सकता है। So how much is 1 ampere? 1 ampere is the amount of current when there is a flow of charge Of one coulomb for one second, per second. एक सेकंड में जितना चार्ज फ्लो करता है, पर सेकंड में कितना फ्लो करता है, उसको मेजर कर दो तो जो वैल्यू आएगी वो आएगी क्या? करंट। अब हमें मेजर करना है करंट, मैं मेजर करना चाहता हूं करंट कितनी है, तो इसके लिए क्या यूज करेंगे? आप फिजिक्स के लैब जाते हैं, जरूर जाया करिए। लैब में देखेंगे एक डिवाइस मिलेगा, उसमें ऐसा व्हाइट रंग का ऊपर बॉक्स बना होगा, कुछ ऐसे ऊपर बने होंगे टर्मिनल्स, और यहां राउंड सा ऐसा बना होगा, उसमें लिखा होगा ए। ये ए लिखा है एम मीटर का सिंबल है। एम मीटर एम्पियर मेजर करता है, एम्पियर करंट का यूनिट होता है, समझ गए? तो ये करंट मेजर करता है, ध्यान देंगे। तो करंट को मेजर करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? एम्पियर। एम्पियर यूनिट है, और एम्पियर को मेजर करने के लिए यूनिट कर, यूज करते हैं एम मीटर का। और एम मीटर कैसे कनेक्ट करते हैं? हमेशा सीरीज में कनेक्ट करते हैं। सर ये सीरीज क्या होता है? When the connections are made one after the another. जैसे रेल का एक डब्बा दूसरे डब्बे के पीछे होता है, उसके पीछे तीसरा डब्बा होता है, एंड सो ऑन। तो जब चीजें वन आफ्टर the another हो तो उसे कहते हैं क्या? सीरीज। क्लियर है? आते हैं अगला टॉपिक है, अगला शब्द है जिसकी बहुत जरूरत पड़ने वाली है, वो है पोटेंशियल। तो पोटेंशियल को समझने से पहले, पोटेंशियल को समझने से पहले आम भाषा में कहते हैं तुम्हारे अंदर बड़ा पोटेंशियल है, तू बड़ा पोटेंशियल वाला लड़का है, आगे जाके जरूर कुछ बनोगे। हाँ, मेरे सुपरस्टार हो तो पक्का बनोगे, क्योंकि I am very sure आपके अंदर बहुत पोटेंशियल है, सिर्फ आपको थोड़ा सा मेहनत करना है। और मैं यकीन दिला रहा हूं, आप अगर मेहनत करने लगेंगे तो आपकी मंजिल बुलंदियों पर है, आप टॉप पर हैं, यकीन जानो मेरी बात का। तो बात उस पोटेंशियल की हो रही है नहीं, आइए अब दूसरे पोटेंशियल की बात करते हैं, क्योंकि हमें बात करनी है Current Electricity की। अब एक बॉडी है, ध्यान से समझना, एक बॉडी है जिसको हमने क्या रखा है, ऊंचाई पर रखा है। हाँ, एक बकेट है सचो, हमने उसको ऊंचाई पर रख दिया है और एक एम्प्टी बकेट नीचे रख दिया है। एक बकेट जिसमें वाटर भरा है वो टॉप पे ऊंचाई पर रखा हुआ है, और एक बकेट एम्प्टी है, एक बाल्टी खाली है, वो नीचे रखी है। अब सोचिए वहां से पानी मुझे यहां तक लाना है, क्या हम बाल्टी उठाएं, पलटे, ऐसा करें, या क्या करें, उसको सिर्फ एक पाइप से कनेक्ट कर दे, कहां से, उस टॉप वाले को नीचे वाले से। क्या होगा, वहां से, वहां से लिक्विड फ्लो करता हुआ इसके पास चला आएगा, तब तक फ्लो करता रहेगा जब तक या तो दोनों सेम पोटेंशियल पे ना आ जाएं। तो अब समझ में आ गया पोटेंशियल क्या है, rate of flow of charge तो करंट है, ये तो आप समझ गए थे। बट अब जब वर्क डन करने की बात कर रहे हैं, क्या work done per unit charge की बात करते हैं, तो बन जाता है पोटेंशियल। अब कीवर्ड है इसके अंदर कि पोटेंशियल की बुकिश डेफिनेशन क्या है। आइए bookish definition as it is लिखना है, please do not change it. क्या करना है? It is the rate, sorry, it is the amount of work done per unit charge. जो लिखा है वही लिखेंगे। वोल्ट क्या होता है? देखिए, work done per unit charge. Symbolically मैं लिख रहा हूं, जो डेफिनेशन है वहां लिख दिया। अब इसको ऐसे समझिए, इसको ऐसे समझिए, जो हमें वर्क लगा एक टेस्ट पॉजिटिव चार्ज को लाने में from infinity to that point. Assume करते हैं मेरा ये एक घर है, अज्यूम करते हैं हमारा ये घर है, ये रहा मेरा घर, मेरा घर एक फिक्स पॉइंट पर है, ठीक है। मैंने तो ऐसे बताया आप लोगों को कि मेरा घर वाराणसी में है, और आप लोग हो यूनिट पॉजिटिव चार्ज। क्या हो? यूनिट पॉजिटिव चार्ज, एक टेस्ट पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। कौन है पॉजिटिव चार्ज? मेरे सुपरस्टार आर ऑलवेज पॉजिटिव, वो कभी निराश नहीं होते हैं जिंदगी के लिए। तो आप, आप है मेरे पॉजिटिव चार्ज। तो ओ, कहां चला गया? उड़ गया, चलो कोई बात नहीं। तो ये कहां से आ रहा है भाई? ये देखिए, जरा ध्यान से देखिएगा, मैं आपके लिए फिर से बना रहा हूं। ये रहा मेरा घर, ये है हमारी मंजिल जहां आपको पहुंचना है, और ये रहे आप लोग, ये रहा एक टेस्ट पॉजिटिव चार्ज। कौन है टेस्ट पॉजिटिव चार्ज? तुम लोग को, ठीक है। अब इनफाइनाइट पोजीशन से, हमें तुम्हारी पोजीशन नहीं मालूम है, यस, हमें आपकी पोजीशन नहीं मालूम है, कोई दिल्ली से देख रहा है, कोई बॉम्बे से देख रहा है, कोई पुणे से देख रहा है। हाँ, आप अपना लोकेशन जहां से भी हो वहां से इनफाइनाइट पोजीशन से इस टेस्ट पॉजिटिव चार्ज को यहां तक पहुंचाना है, ठीक है। तो जो अमाउंट ऑफ वर्क लगेगा इस टेस्ट पॉजिटिव चार्ज को यहां तक पहुंचाने में, इसका नाम रखा गया है पोटेंशियल। मैंने ऊपर जो बकेट रखा था उसको पानी को ऊपर से नीचे ले जाना है, तो जितना उसमें वर्क लगेगा उस पानी को यहां शिफ्ट करने में, उसको नाम दे दिया गया है पोटेंशियल। क्लियर है? क्लियर है? और डेफिनेशन फिर से देखें, ये क्या कहता है? कहता है वर्क डन, ये वर्क होता है, पोटेंशियल एक तरह का वर्क होता है, पर किससे divided? Divided by the charge. किस बात के लिए चार्ज लग रहा है? चार्ज लग रहा है ब्रिंगिंग एक टेस्ट पॉजिटिव आयन, एक टेस्ट पॉजिटिव चार्ज को ले आना है। कहां से लाना है? पोजीशन फिक्स नहीं है, इनफाइनाइट पोजीशन है। क्या? इनफाइनाइट पोजीशन से चार्ज को मूव करके लाना है। ये पोजीशन फिक्स नहीं है, यहां से चार्ज मूव कर रहा है, और इनफाइनाइट पोजीशन से मूव करके लेके आना है इसको। कहां ले आना है? टू that point लाना है, इसीलिए इसको कहते हैं पोटेंशियल। ठीक है, मतलब उसका पोजीशन जहां से वो यूनिट चार्ज को, टेस्ट पॉजिटिव चार्ज को लाना है, फिक्स नहीं है, टू वन पॉइंट लाना है, टू that point लाना है। समझ गए? और इसका सिंबॉलिकली कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? V that is potential upon work divided by charge, इसीलिए work per unit charge. Clear? अब कैसे लिखेंगे आइए समझते हैं। इसका एसआई यूनिट है वोल्ट। पोटेंशियल को मेजर करते हैं किसमें? वोल्ट में। और कैसे आया वोल्ट आइए देखते हैं। हमने लिखा कि potential is equal to work upon charge. Work को मेजर करते हैं जूल में, चार्ज को मेजर करते हैं कोलूम में, और इसका मतलब हो गया जूल पर कोलूम। इसका मतलब हो गया joule per coulomb, which is also called as volt. क्या? अलेक्जेंडर वोल्टा, अलेक्जेंड्रा वोल्टा जिन्होंने वोल्टाइक सेल बनाया था, हाँ जो इलेक्ट्रिक सेल बनाया था, उन्होंने उनके नाम को वोल्ट ले लिया गया। तो उनके, उनको कह सकते हैं कि उनको समर्पित है ये शब्द क्या? वोल्ट। समझ गए? तो potential difference का यूनिट हो गया वोल्ट। कैसे आ गया? क्लियर हो गया? आप वन डेफिनेशन, वन यूनिट की वोल्ट की डेफिनेशन दे पाएंगे। अब पोटेंशियल के बाद टर्म जो है उसी से मिलता जुलता आपको शब्द मिलेगा, पोटेंशियल का डिफरेंस। इसका मतलब है कोई दो पॉइंट्स हैं फिक्स, पॉइंट ए और पॉइंट बी। पॉइंट ए और पॉइंट बी ये दो पॉइंट हैं। इस बार बॉडी, इस बार जो टेस्ट पॉजिटिव आयन है वो यहां पर है। अब यहां से उसको एक फिक्स पॉइंट पे लाना है। यहां पर बी पर, यस तुम्हारा लोकेशन फिक्स है कि तुम हो आ, लखनऊ में, चलो अज्यूम करते हैं कि तुम हो लखनऊ पे और तुम्हें पहुंचना है वाराणसी। क्यों? अरे भाई सर से मिलना है आपको, अपने गूगल सर से मिलना है। तो आप क्या कर रहे हैं, इस फिक्स्ड लोकेशन से, एक फाइनाइट प्लेस से दूसरी फाइनाइट प्लेस तक पहुंचा रहे हैं इस पॉजिटिव चार्ज को। तो अब जो वर्क डन होगा, अब जो वर्क डन होगा from one point to another होगा। अब the work done per unit charge from one point to another is called as potential difference. क्या चेंज है? चेंज इतना है इसमें बस कि हम टेस्ट पॉजिटिव चार्ज ले जाएंगे, पर इस बार इंफिनिटी से नहीं ले जाएंगे, बल्कि ये पॉइंट भी डिफाइंड है और ये पॉइंट भी डिफाइंड है। जहां से इस टेस्ट पॉजिटिव, इस टेस्ट पॉजिटिव चार्ज को ले जाना है वो एक डिफाइंड प्लेस है। कहां ले जाना है मैंने दिखा दिया, मैंने जानबूझकर कहानी कही कि लखनऊ से बनारस आना है, फिक्स पोजीशन है, ठीक है।
आगे बढ़ जाएं तो potential difference को मेजर करने के लिए हमें एक डिवाइस का यूज करना पड़ता है, वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर को कनेक्ट करते हैं पैरेलल में। सर इसका क्या मतलब होता है, पैरेलल में कनेक्ट कैसे होता है, आइए दिखाते हैं कैसे बॉडी पैरेलल में कनेक्ट होती है और कैसे सीरीज में होती है। एक सर्किट देखेंगे, ये रही आपकी एक सिंगल सेल। सिंगल सेल में जो बड़ी डंडी है वो पॉजिटिव है और इस पॉजिटिव से इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा, करंट मूव करेगी यहां से, ठीक है। अब यहां पर हमने कहीं लगा दिया एक की, चलो लगा दिया की, और फिर ज्वाइन के है की, ठीक है। और इसको क्या करते हैं, कनेक्ट कर देते हैं, मान लेते हैं एक रेजिस्टेंट वायर से। चलो रेजिस्टेंट वायर से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। और क्या करते हैं, इसको रेजिस्टेंट वायर से, जिसको हम लोड कह रहे हैं, से कनेक्ट करते हैं और यहां पे लगा दिया है एमीटर और इसको कनेक्ट कर दिया वापस। आप ध्यान से देखिए, एमीटर को कनेक्ट किया है सीरीज में, क्योंकि जहां ये चार ये ये वायर एंड हो रही है, जहां पे ये वायर एंड हो रही है वहां एमीटर शुरू हो रहा है, और जहां एमीटर एंड हो रहा है वहां ये वापस शुरू हो जा रही है, ठीक है। तो जहां एक खत्म होता है दूसरा शुरू होता है, जहां दूसरा खत्म होता है तीसरा शुरू होता है। रेल का डब्बा, वन आफ्टर the another, एक के पीछे एक। जैसे आप लाइन में जाते हैं, असेंबली में जाते हैं, एक के पीछे एक, तो आप सीरीज में जा रहे हैं। अब ये देखिए, यहां पे देखिए, यहां पे जो कनेक्शन है ये है पैरेलल कनेक्शन। किसका कनेक्शन पैरेलल में होता है हमेशा? potential difference का। Why why potential difference is connected in parallel, आपको बताना है। वैसे potential difference को जब कनेक्ट किया गया है तो जो उसका पॉजिटिव वाला जो पॉइंट होता है वो हाई, हाई इलेक्ट्रॉन फ्लो के लिए होता है, यहां से जहां से करंट एक्सेस आ रही है, और नेगेटिव से करंट जा रही है, ठीक है। जहां एक्सेसिव फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन है, जहां ज्यादा आ रहा है वहां से। क्लियर है? आगे बढ़े, अगला टर्म आ रहा है resistance, रुकावट। यस, अगला टर्म है resistance, और resistance मतलब होता है obstruction to the flow of charge. Current के इलेक्ट्रॉन के फ्लो के दौरान अगर उसे रुकावट मिलेगी तो हम उसे कहेंगे resistance. कौन दे रहा है रुकावट, कहां से आ रही रुकावट? आइए इसको समझने के लिए इस डायग्राम को समझते हैं। इसको समझने के लिए इस डायग्राम को समझना पड़ेगा। मान लेते हैं कि ये एक कंडक्टर है, हाँ ये एक बड़ा सा कंडक्टर है, मैंने एक दिखा दिया, एक वायर है समझ लीजिए।
और इस वायर के अंदर, अंदर देखिए, सोचिए हमारे पास एक कैमरा है, हम वायर के अंदर देख सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या मिलेंगे आपको? पॉजिटिव आयंस मिलेंगे जो कि नॉन मूवेबल होते हैं, अर्थात मूव नहीं करते हैं, एक पोजीशन पे पड़े रहते हैं। और इसी तार के अंदर आपको मिलेंगे इलेक्ट्रॉन जो कांस्टेंट मोशन में रहते हैं, हर पल क्या करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं। ध्यान से देखिए, तो अब आप ध्यान से देखिए, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं आपस में कोलाइड करते हैं, इस पॉजिटिव चार्ज के साथ कोलाइड करते हैं, आपस में एक दूसरे के साथ कोलाइड करते हैं। तो नंबर ऑफ कोलिजन्स यहां बहुत है जब तक potential difference अप्लाई नहीं किया गया है, जब तक इसको किसी सेल से या किसी पावर से कनेक्ट नहीं किया गया है, तब तक इनका आपस में कोलिजन बहुत ज्यादा है। किसका? इस इलेक्ट्रॉन का इस पॉजिटिव आयंस के साथ और दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ। क्या करते हैं, ये मोशन में रहते हैं, पर किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव नहीं कर रहे हैं, बल्कि they collide with each other. So there is a lot of collision between these particle. Electron electron के साथ और प्रोटॉन के साथ टकरा रहा है, और प्रोटॉन क्योंकि प्रोटॉन बोला, पॉजिटिव आयन बोल दूं ज्यादा अच्छा हो जाएगा, पॉजिटिव आयन जो है वो, वो कांस्टेंट रहते हैं, रुके रहते हैं, ठहरे रहते हैं, और नतीजा क्या होता है, इसमें खूब resistance है, खूब रुकावट है। अब आगे बढ़ जाइए, किसकी वजह से है? नंबर ऑफ कोलिजन्स की वजह से है। अब, अब हम इसको कनेक्ट करते हैं किसी सेल से, जैसे ही इसको सेल से कनेक्ट कर देंगे इसी कंडक्टर को, तो क्या होगा? अब चेंज देखिए क्या हो रहा है, जैसे ही पोटेंशियल अप्लाई कर रहे हैं, जैसे ही इसको सेल से कनेक्ट कर रहे हैं, तो देखिए क्या हो रहा है। देखिए ये रहे इलेक्ट्रॉन, मतलब करंट का फ्लो। आपको पता होना चाहिए करंट का फ्लो और इलेक्ट्रॉन का फ्लो रिवर्स होता है, ठीक है ना। करंट आपको दिखाई देगी पॉजिटिव से नेगेटिव जाते हुए, और जबकि इलेक्ट्रॉन का फ्लो क्या होगा, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। तो जब इलेक्ट्रॉन्स मूव करने लगते हैं, इलेक्ट्रॉन्स को ये जब पोटेंशियल से कनेक्ट कर दिया जाता है, तब क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, एक पाथ में अरेंज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, एक पाथ में अरेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, they move from one end to another. ध्यान से देखिए, वो एक एंड से दूसरे एंड की तरफ फेसिंग हो जाते हैं, जिससे इनका मोशन रेगुलर हो पाता है। From one end they do not move all together, but they move as a drift. क्या करते हैं, एक साथ में सारे सारे इलेक्ट्रॉन्स मूव नहीं करते हैं, बल्कि दे मूव, जैसे जल का पानी समुद्र का में या नदी का पानी मूव करता जाता है, ड्रिफ्ट करता जाता है, वैसे ये क्या करते हैं, मूव करते हैं। क्लियर है? अब कोलिजन जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा क्या होगा, resistance होगा। तो resistance किस पे डिपेंड करता है? resistance डिपेंड करता है number of collision suffered by electrons with positive. जितनी ज्यादा टकराएँगे, देखिए जितना ज्यादा टकराएँगे उतना ज्यादा इसके अंदर resistance होगा। और resistance का ऐसा यूनिट क्या है? ओम। हाँ, सर सिनन ओम के नाम से जो साइंटिस्ट थे उनके नाम से ओम ले लिया गया है, सो ओम। और resistance का फॉर्मूला है resistance is equal to potential upon current, क्या? V अपॉन आई। और इसी को यस V अपॉन आई को ऐसे समझिए, जब हम बात resistance की करते हैं तो बात करते हैं V की और I की। V है पोटेंशियल, तो पोटेंशियल है क्या? वन वोल्ट। I क्या है? वन एम्पियर। अब resistance हो जाएगा वन ओम। सिंबॉलिकली देखिए कैसे लिख रहे हैं, वन ओम, ओमेगा उसका सिंबल है, ये सिंबल है ओमेगा। तो resistance वन ओम कब बन जाएगा? जब potential of one volt for one ampere of current apply होगा। समझ गए? क्लियर है? आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट है ओम्स लॉ। हाँ, ओम्स लॉ सर सिनन ओम ने दिया था, मैंने बताया क्या कहता है ओम्स लॉ। ओम्स लॉ बहुत बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है आपके लिए। क्या है ओम्स लॉ, आओ समझते हैं। The current flowing in a conductor is directly directly poten-, uh, proportional to the potential difference across the ends provided the physical conditions such as temperature remains constant. मतलब, मतलब सिंपल है कि जो करंट है और potential difference है दोनों क्या हैं, एक दूसरे के प्रोपोर्शनल है। करंट बढ़ेगी पोटेंशियल बढ़ेगा, करंट घटेगी पोटेंशियल घट जाएगा, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं। देखिए ध्यान से, करंट और potential difference, शर्त क्या है पर इसके लिए एक ही कंडीशन है कि फिजिकल कंडीशन, फिजिकल कंडीशन में क्या आ जाएगा, टेम्परेचर। आपको ये डेफिनेशन एज इट इज याद कर लीजिए, please do not change any term. इसके अंदर से कोई टर्म मिस मत करिए, गायब मत करिए, ऐसे इट इज याद कर लीजिए। और ये जो डेफिनेशन है वो ये, ये डिफाइन करती है V is equal to IR. V stands for potential, I stands for current and R stands for resistance. ध्यान देंगे, V is equal to IR एक बहुत बेसिक सा फॉर्मूला है जो आपको आना चाहिए, इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल बनते हैं। आइए जब हम बात करते हैं ओम्स लॉ के बाद अब कंडक्टेंस की बात करते हैं। देखिए resistance का रिवर्सल कर दो, रेसिप्रोकल कर दो, मतलब one upon R is equal to G. Symbol है जी, कंडक्टेंस का सिंबल है जी, इसका सिंबल है जी। तो resistance का रेसिप्रोकल कर दो। अगर resistance किसी में आ रही है 10 ओम, कहीं किसी अप्लायंस की resistance है 10 ओम, तो उसका कंडक्टेंस होगा वन बाय टेन, मतलब पॉइंट वन पर ओम। क्या पर ओम, मतलब ओम में माइनस वन साइन, जिसको एक और नाम से जानते हैं साइमन, पॉइंट वन साइमन। क्लियर है? आइए ओम्स लॉ समझ गए। अब ओम्स लॉ का एक कमी, एक लिमिटेशन, और लिमिटेशन ये है, एक कमी बस ओम्स लॉ में ये है कि it is obeyed when the temperature remains constant. वो पहले भी डेफिनेशन में भी बता दिया था कि फिजिकल कंडीशन में टेम्परेचर को चेंज नहीं करना, इसका मतलब टेम्परेचर चेंज होगा तो ओम्स लॉ फॉलो नहीं करेगा। मतलब एक बॉडी जो ओम्स लॉ को ओबे करती है, ओम्स लॉ पे काम करती है, उसे हम कहते हैं ओमिक कंडक्टर। आइए आपको इससे पहले एक ओम्स लॉ के V वर्सेस I ग्राफ को समझाते हैं। हाँ, V that is potential difference and I stands for current. तो V वर्सेस I ग्राफ में अगर ध्यान से देखिए, मैं यहां बना रहा हूं, उसको मत देखिए, यहां देखिए V वर्सेस I ग्राफ, ये रहा V वर्सेस I ग्राफ। क्लियर है? तो अगर एक स्ट्रेट लाइन बन रही है तो समझ जाइए ये एक ओमिक कंडक्टर है। क्या ये ग्राफ एक ऐसे कंडक्टर का है जो ओम्स लॉ को ओबे कर रहा है? सर आपको कैसे मालूम ओबे कर रहा है? क्योंकि ओम्स लॉ में बताया गया था कि V is equal to I R होता है। इससे R का फॉर्मूला भी निकल गया। क्या R का फॉर्मूला निकला? देखिए R का फॉर्मूला निकला V अपॉन I। तो R इसमें कांस्टेंट वैल्यू हो जाएगी। क्या सुन रहे हैं मेरी बात को? R इसकी कांस्टेंट वैल्यू हो जाएगी। आइए फाइंड करते हैं, इसके स्लोप को निकालते हैं। V वर्सेस I ग्राफ में जो स्लोप निकल रही है वो ही resistance है। दैट मींस आइए फाइंड करते हैं एक वैल्यू लेकर के कि यहां पर V है 20 वोल्ट और यहां पर I है लेट्स अज्यूम 10 एम्पियर। अब मुझे निकालना है इसका resistance, तो इसका resistance का फॉर्मूला हो जाएगा 20 अपॉन 10, जवाब आ जाएगा 2 एम्पियर। उसी तरह से और आगे बढ़ जाएंगे, अब आगे बढ़ जाएंगे, यहां पर देखेंगे कि इस बार जो resistance है वो कैसे निकलेगा। आइए सेकेंड टाइम जो resistance निकालेंगे तो फिर आ जाएगा 40, क्योंकि potential difference है 40 और करंट है 20, जवाब आ जाएगा 2 एम्पियर। तो आपने देखा यहां पर करंट क्या है, करंट चेंज हो रही है, पोटेंशियल चेंज हो रहा है, पर resistance कांस्टेंट है। इसका जो ये स्लोप निकालने में मदद कर रहा है, यस, यहां से जो हम हेल्प कर रहे हैं निकाल करके, वो ये बताने मदद कर रहे हैं कि ये क्या है, एक स्ट्रेट लाइन बनने वाली है। अब जब स्ट्रेट लाइन बनेगी तो हर बार क्या होगा, ये ओमिक कंडक्टर रिफ्लेक्ट करेगी। कोई ओमिक कंडक्टर का एग्जांपल दे दूं, मेटेलिक कंडक्टर। हाँ, एक कॉपर वायर ले लो और उसमें करंट पास करो तो वो मेटेलिक कंडक्टर है, करंट पास हो जाती है, पास जाती है तो उसका मतलब है ओमिक कंडक्टर है। अब अगर इसी कर्व को क्या कर दें, एक कर्व लाइन बना दें तो बन जाएगा नॉन ओमिक कंडक्टर। मतलब कि नॉन ओमिक कंडक्टर में ग्राफ बनेगा V versus I में एक कर्व्ड लाइन। अगर V versus I graph plot करेंगे, ये रहा, और लाइन कुछ भी बन जाए, ऐसे बन जाए, ऐसे बन जाए, ठीक है, तो ये जैसे ही कर्व्ड लाइन जा रही है, देखिए स्ट्रेट लाइन नहीं जा रही है, और वो स्ट्रेट लाइन जो जा रही थी वो हमेशा क्या करती है, ओरिजिन से पास करती है। जब ये कर्व्ड लाइंस जा रही होती हैं तो समझ जाओ कि ये नॉन ओमिक कंडक्टर है। इसका मतलब है कि ये कंडक्टर ओम्स लॉ को ओबे नहीं करता है, जैसे डायोड नहीं करता है। हाँ, डायोड नहीं करते हैं। आपको डायोड मालूम है? आपने एलईडी टेलीविजन रखा है घर में, आपके घर में एलईडी डिवाइस है, बस वो डायोड है, ठीक है ना। फुल फॉर्म है लाइट एमिटिंग डायोड, ठीक है, एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड, समझ गए। तो ये कौन होते हैं, नॉन ओमिक कंडक्टर्स होते हैं। ओम्स लॉ पर वो काम नहीं करते हैं। क्या चीज, ओम्स लॉ पे काम नहीं करते हैं। अगर slope of V versus I graph current resistance बताता है तो I versus V क्या बताता है, slope of I versus V conductance बताता है। मैंने क्या बताया था, slope of V versus I gives you resistance, ठीक है। और जबकि I versus V क्या देगा आपको, जैसे ये स्लोप, इसकी स्लोप निकालेंगे तो आपको इसकी स्लोप, ये जो स्लोप बन रही है फ्रॉम ए टू बी, ये क्या बताएगी, कंडक्टेंस। हाँ, रेसिप्रोकल ऑफ resistance बताएगी, वन अपॉन resistance बताएगी, वन अपॉन आर बताएगी इसको, किसमें, आई वर्सेस वी ग्राफ में, ठीक है। और we versus आई में उसका ठीक रिवर्स हो जाएगा। क्या चीज, V versus I graph में इसकी स्लोप को अगर मेजर करेंगे, ये रही स्लोप, यहां से लेके यहां तक स्लोप है, है ना, ए से लेके बी तक स्लोप है, ये स्लोप क्या बताएगी, resistance बताएगी। क्लियर है, वेरी क्लियर है। सोचिए अब हम क्या करते हैं, दो अब हम आपके लिए दो क्या करते हैं, स्लोप्स बनाते हैं V versus I graph में। ध्यान से देखिए, एक V versus I graph है, एक स्लोप ये है, नाम दे देते हैं A, और एक स्लोप ये है B। हाँ, ये V versus I graph है। आपसे मेरा क्वेश्चन है, कौन सी स्लोप, कौन सी स्लोप का resistance ज्यादा होगा और क्यों? विच स्लोप, स्लोप A और slope B has more resistance and why? हाँ बताइए, मुझे आपका वेट है, मैं डेफिनेटली आपके आंसर्स को देख के प्रेरित होऊंगा, मुझे बहुत खुशी होगी आप समझ के अगर उसको बचाएंगे। क्या वेट करना चाहते हैं? चलिए मैं वेट कर रहा हूं, मैं, मैं आगे बढ़ता हूं और आपके साथ ये फिर क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। देखते हैं मेरे सुपरस्टार्स, कितने सारे सुपरस्टार्स इसको सही बताते हैं। चलिए अभी समझते हैं आपके साथ आगे बात करते हैं। अभी ओमिक कंडक्टर डिस्कस किया, ये रहा ओमिक कंडक्टर वंस अगेन। अच्छा, ओमिक कंडक्टर की खास बात है कि ये कंडक्टर्स की जो ये लाइन दिख रही है, मैंने बताया ये लाइन resistance बताती है, और क्या खास बात है, ये हमेशा ओरिजिन को पास करती है। क्या चीज? ओ को पास करती है, ओरिजिन को पास करती है। और नॉन ओमिक कंडक्टर्स जैसे LED, solar lights, solar cells, diode, transistor, filament of bulb, देख लीजिए कर्व लाइन है। अब किस पे डिपेंड करता है resistance? हाँ, मेरा क्वेश्चन अभी बाकी है, वो दो है ना, अभी बाकी है। Resistance किस पे डिपेंड करता है? तो resistance डिपेंड करता है मटेरियल पे। अगर मटेरियल अच्छे वायर का है जिसमें कि कंडक्टेंस हो सकता है, हाँ मतलब जिसके फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो उसमें क्या होगा, resistance कम होगा। और ऐसी वायर जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं है या कम है, मतलब इंसुलेटर है, तो resistance हाई होगा। अब कॉपर का एग्जांपल ले सकते हैं और लेड का एग्जांपल लेते हैं। अच्छे कंडक्टर में कॉपर का और पुअर कंडक्टर में लेड का ले सकते हैं। और आता है लेंथ पे डिपेंड करता है resistance. लेंथ पे क्यों डिपेंड करता है? देखिए जितनी लंबी लेंथ होगी इलेक्ट्रॉन्स को उतना ज्यादा कोलिजन करना पड़ेगा पॉजिटिव आयन से। हाँ, लेंथ बड़ी होने से नंबर ऑफ कोलिजन्स बढ़ने जाएंगे इलेक्ट्रॉन पार्टिकल्स के, नतीजा क्या हो जाएगा, वो ज्यादा हीट पैदा करेंगे, ठीक है, resistance ज्यादा होगा। सिम, इसका अपोजिट होगा थिकनेस, मतलब अगर area of cross section wire thick है, मतलब कंडक्टर बहुत थिक है, तो resistance कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? क्योंकि अब इलेक्ट्रॉन्स को मूव करने के लिए काफी पैसेज मिलेगा, काफी स्पेस मिल जाएगी, तो एरिया इंक्रीज हो जाएगी, नंबर ऑफ कोलिजन की चांसेस कम हो जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है टेम्परेचर पे भी डिपेंड करते हैं। Again temperature high, collision high, इसका मतलब है temperature increase, resistance increase. Clear है? आइए अगला टर्म जो हमारा है अब हमारे पास वो है स्पेसिफिक resistance. स्पेसिफिक resistance को एक और नाम से जानते हैं, वो है रेजिस्टिविटी। क्या? रेजिस्टिविटी। अब ये क्या होता है, चलिए एक एग्जांपल समझाते हैं। ये एक वायर है, अज्यूम करते हैं ये एक मीटर लंबी वायर है, ठीक है, कितनी है ये, एक मीटर लंबी मैंने वायर ले ली, ठीक है, इसको कहते हैं एक यूनिट लेंथ। एक यूनिट लेंथ की वायर ले ली और एक यूनिट, एक फिक्स्ड एरिया की ले ली। अज्यूम करते हैं एरिया भी ले लिया वन मीटर स्क्वायर, ठीक, समझाने के लिए कह रहे हैं। तो एक फिक्स्ड लेंथ है, एक फिक्स्ड एरिया है। अब इस पे जो resistance निकलेगा ये हो जाएगा स्पेसिफिक resistance. सिंबॉलिकली resistance, ध्यान से देखिएगा, सिंबॉलिकली resistance क्या होता है। जब हम बात करते हैं resistance की तो वो होता है resistivity into length upon area. ये है फॉर्मूला resistance का, ठीक है। अब इसी में से मुझे ये जो सिंबल है P जो बना दिखाई दे रहा है, ठीक है, जो रो का सिंबल होता है, इसको करना है रेजिस्टिविटी, इसी को बोलते हैं रेजिस्टिविटी या स्पेसिफिक resistance. याद रखिएगा हर एक मटेरियल का अपना एक निश्चित स्पेसिफिक resistance है। कॉपर का जैसे सिल्वर का, इनका स्पेसिफिक resistance बहुत लो होगा क्योंकि ये बहुत कम क्या करते हैं, हाँ, resistance ऑफर करते हैं। जबकि मेटल्स का मेटल्स का resistance other than copper silver वो बढ़ता जाएगा, resistance हाई होगा। बात करेंगे सेमीकंडक्टर्स की तो उनका resistance तो बहुत ज्यादा होगा और इंसुलेटर का तो मैक्सिमम होगा। क्या आप मुझे कोई दो एग्जांपल दे सकते हैं जिनकी सुपर, जिसकी स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी सबसे हाई होगी? Give two substance which have very very high specific resistance. हाँ, आपको बताना है, मैं वेट करना चाहता हूं। तो ये जो है, ये जो है रेजिस्टिविटी का सिंबल है, रेजिस्टिविटी, resistance नहीं है, please do not confuse, resistance नहीं है, रेजिस्टिविटी, resistance ये है। अब मुझे रेजिस्टिविटी निकालनी है, क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकाल दूंगा। देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, so resistivity is equal to resistance into area upon length, length of the conductor और ये area of the cross section, ये है फॉर्मूला। और रेजिस्टिविटी जब भी आएगी आपका रेजिस्टिविटी की वैल्यू ओम मीटर में आएगी, किसमें आएगी? ओम मीटर, समझ गए? तो रेजिस्टिविटी ओम मीटर में मेजर की जाएगी, क्लियर है? हाँ, अब इसके बदले हम क्या कर सकते हैं, सिंबॉलिकली एरिया के बदले, ए के बदले पाई आर स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो वायर होती है या कंडक्टर होती है यूजुअली सर्कुलर शेप में है, हाँ हाँ ज्यादातर सर्कुलर शेप में, इसीलिए एरिया में क्या लगा रहे हैं, सर्कल का फॉर्मूला लगा रहे हैं। तो जहां ए लिखा है वहां लिख दे रहे हैं पाई आर स्क्वायर, ये तो एल है एज it is लिख दे रहे हैं।
क्लियर है? आइए अब स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी, ये तो आप समझ लिए कि मेटल्स की स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी कम होती है, हाँ, क्योंकि वो अच्छे कंडक्टर होते हैं, जबकि नॉन मेटल्स की स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी बहुत हाई होती है। अब किस पे डिपेंड करता है? तो मैंने कहा अलग-अलग मटेरियल की अपनी खुद की स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी होती है। जो इंसुलेटर होते हैं उनकी रेजिस्टेंस भी बहुत बहुत हाई होती है। अब एग्जांपल करते हैं सिल्वर की। तो सिल्वर की स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी सबसे कम है, इसीलिए बेस्ट कंडक्टर है। हाँ, सिल्वर अगर इतना अच्छा कंडक्टर है तो क्यों नहीं अपने घर में तुम सिल्वर की तार लगवा लेते हो? हाँ हाँ, अपने घर में सारे जो कनेक्शंस हैं, सारी तारे हैं, वो कॉपर की क्यों लगवाइए, लगवा दो सिल्वर की। आप कहेंगे सर सिल्वर महँगा है, पहली चीज सिल्वर बहुत कॉस्टली है as compare to copper. Copper फिर भी सस्ता है, सिल्वर बहुत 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 महँगा है, है ना। सिल्वर का एक एग्जांपल देके बताता हूं कि अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी थाउजेंड के आसपास है वन केजी, जबकि कॉपर का वन केजी शायद फाइव हंड्रेड से सेवन हंड्रेड के बीच में है। तो द प्राइस इज हंड्रेड टाइम्स ज्यादा। और सबसे पहले चोर आएगा तो क्या करेगा, आपके घर की तार चुरा लेगा अगर आप सिल्वर वायर यूज करेंगे तो, है ना। तो सिल्वर नहीं यूज कर सकते, बहुत महँगा है। नेक्स्ट आता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस किस पे डिपेंड करता है? डिपेंड करता है टेम्परेचर पर। ध्यान से सुनिएगा, किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। अगर टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा तो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो जाएगा, और इसका उल्टा कर दो, ठीक है। पर सेमीकंडक्टर्स के साथ ऐसा नहीं होता है। सेमीकंडक्टर्स जैसे मैग्नेनिन, है ना, जैसे कुछ ऐसे सब्सटेंस जो कंडक्टर मतलब मेटल और नॉन मेटल के बीच में होते हैं, हाँ, तो सेमीकंडक्टर सिलिकॉन हो गया, ठीक है। तो ये जो सेमीकंडक्टर मटेरियल होते हैं इनमें क्या होता है, इनका स्पेसिफिक रेजिस्टेंस डिक्रीज करता है विथ इंक्रीज इन रेजिस्टेंस, ठीक है। इसमें स्पेसिफिक रेजिस्टेंस डिक्रीज कर जाता है टेम्परेचर के इंक्रीज करने पे, ठीक है। और लास्ट किस पे डिपेंड नहीं करता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस? शेप और साइज पे डिपेंड नहीं करता है। इसका मतलब बॉडी कैसी भी शेप की हो, किसी भी साइज की हो, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस फिक्स है, क्योंकि उसमें यूनिट एरिया और यूनिट लेंथ होती है, उसकी लेंथ निश्चित होती है, एरिया निश्चित होती है, ठीक है। अगला टर्म आ रहा है कंडक्टिविटी। द रेसिप्रोकल अर्थात the reverse of the specific resistance is conductivity. Resistance का रेजिस्टेंस का कंडक्टेंस, तो रेजिस्टिविटी का कंडक्टिविटी, ठीक है। रेसिप्रोकल कर दो ना, वन अपॉन कर दो, समझ गए। और इसको सिंबल से कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ये सिग्मा सिंबल है इसका। क्या सिंबल है इसका? सिग्मा। ये रहा सिग्मा बना हुआ सिंबल। और सिंबॉलिकली क्या लिखा है? Sigma is equal to one upon resistivity या L upon R A. L है लेंथ ऑफ रेजिस्टेंस, आर है resistance upon area of cross section. Clear है?
और मेजर किसमें करते हैं, यूनिट क्या है, साइमन पर मीटर या पर ओम पर मीटर। क्लियर, पर ओम पर मीटर। आइए अब बात करते हैं, हम लोग जो घर में वायर लगा रहे हैं, हाँ आप और मैं वायर लगा रहे हैं, क्या हर जगह कॉपर वायर लगा रहे हैं? क्या बिजली के हर कनेक्शन में कॉपर लगा रहे हैं? क्या तुम्हारे गीजर के अंदर भी कॉपर वायर लगी है? क्या तुम्हारे घर में जो आयरन प्रेस लगा है क्या उसमें भी कॉपर वायर लगी है? क्योंकि जो घर में बल्ब होते हैं, हाँ जो, जो नॉर्मल बल्ब होते हैं, जो येलो वाले एलईडी बल्ब नहीं, क्या उसमें भी कॉपर वायर लगी है? क्या कहते हो? इतनी सारी जगह बता दी, जवाब है नहीं नहीं नहीं। क्या जो फ्यूज की तार होती है क्या उसमें भी कॉपर वायर लगाते हो? नहीं नहीं नहीं। तो चॉइस ऑफ वायर, कौन सी तार किस जगह लगानी है, इसको आपको समझना पड़ेगा। किसके बेसिस पे? उनकी resistance और रेजिस्टिविटी के बेसिस पे हम समझेंगे कि कौन सी वायर कहां लगेगी। सबसे पहले बात करते हैं, आपके घर में बिजली का कनेक्शन करना है, बिजली का तार दौड़ाना है। आप तो जानते ही हैं, चैप्टर हाउस होल्ड सर्किट्स हमने आपके साथ किया हुआ है। हाँ, हाउस होल्ड सर्किट्स चैप्टर बहुत डिटेल में हमने एक्सप्लेन किया हुआ है। हम्म, तो आप बस उसमें देखिए, हमने रिंग सिस्टम ऑफ वायरिंग की हुई है। तो पूरे घर में जो वायरिंग की हुई है, from the mains to the rooms to the distribution box, तो वो सब, सब किससे की हुई है? कॉपर की वायर से की है। क्यों? क्योंकि कॉपर गुड कंडक्टर है और इसकी रेजिस्टिविटी बहुत कम है। बस सिंपल सी बात है, इसीलिए हम कंडक्शन में, पावर डिस्ट्रीब्यूशन में यूज करते हैं। अब आता है, हम लोग resistance वायर भी यूज करते हैं अपने घर में। हम ऐसे बहुत सारे मटेरियल है जहां पे resistance चाहते हैं हो, हाँ आप और मैं चाहते हैं, कहां चाहते हैं? अब निक्रोम की वायर आपके घर में यूज हो रही है, मैग्नेनिन और कॉन्स्टेनिन यूज हो रही है। कहां यूज हो रही है अभी देखेंगे कहां यूज हो रही है। बात करते हैं सबसे पहले फ्यूज वायर की। आपको याद होगा फ्यूज वायर हमेशा लाइव में कनेक्ट की जाती है ताकि घर में जैसे ही हाई वोल्टेज आए, एक्सेसिव करंट आए, वो वायर क्या हो जाए, ब्रेक हो जाए, मेल्ट हो जाए और आपके डिवाइसेस, आपका घर इलेक्ट्रिक शॉक से बच जाए। सही बात है। तो किससे बनी है? तो बनी है alloy of lead and tin, lead on tin. क्यों? क्योंकि ये हाई, हाई रेजिस्टेंट वायर है और लो मेल्टिंग पॉइंट है, इसमें resistance ज्यादा होता है और ज्यादा टेम्परेचर होते ही ये क्या हो जाती है, ये ब्रेक हो जाती है, आपके घर के अप्लायंसेस को बचा देती है। बहुत थिन सी वायर होती है ये फ्यूज वायर। अब आता है टंगस्टन, जो हमारे घर में पहले जो पीले वाले बल्ब हुआ करते थे, हाँ, जो ये नॉर्मल बल्ब नहीं, जो व्हाइट लाइट वाले बल्ब नहीं, पहले जो पीले वाले बल्ब हुआ करते थे, आज भी वैसे हम लोग बहुत कम यूज कर रहे हैं, वो नॉर्मल बल्ब जिसको इनकंडेसेंट बल्ब बोलते हैं, उनके जो फिलामेंट होते थे वो टंगस्टन के बने होते थे। कुछ इस तरीके का होता था पहले वाले बल्ब्स, है ना। पहले वाले बल्ब्स कुछ इस तरीके के होते थे, राउंड से होते थे ऐसे, है ना, और उसमें यहां पर ये ऐसे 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 लपेटा होता था, ये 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 यही है टंगस्टन।
समझ गए? हम इसकी बात कर रहे हैं, नॉर्मल बल्ब्स की बात कर रहे थे जो पहले येलो लाइट देते थे। इसमें यहाँ पे फिलामेंट के रूप में क्या होता था? टंगस्टन। क्यों फिलामेंट पे टंगस्टन क्यों यूज कर रहे हैं, कोई और मेटल क्यों नहीं यूज कर रहे हैं? तो टंगस्टन के अंदर वेरी हाई मेल्टिंग पॉइंट है, मतलब जल्दी मेल्ट नहीं होगा, और दूसरा वेरी हाई resistance है, मतलब जल्दी जल्दी गर्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि resistance ज्यादा होगा, इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं कर पाएगा, नंबर ऑफ कोलिजन्स इलेक्ट्रॉन के बहुत ज्यादा होंगे, तो वायर हीट हो जाएगी, वायर जलने लगेगी, पर वायर पिघलेगी नहीं क्योंकि मेल्टिंग पॉइंट उसका बहुत हाई है, इसीलिए चमकने लगेगा, खूब धूप देगा, खूब गर्मी देगा। सही सुन रहे हैं, खूब धूप मतलब आपको खूब हीट कर देगा। समझ गया? ये एलईडी बल्ब नहीं करेगा, एलईडी बल्ब आपको इतना गर्म नहीं करते हैं, पर वो वाले बल्ब गर्म करते थे। समझ गया ना? आज हम लोग इसके लिए उसका यूज कम कर देंगे क्योंकि ये वायर अक्सर फ्यूज हो जाती थी। हाँ, ये, ये जो निक्रो टंगस्टन वायर है, यहाँ से ये बीच से क्या होती थी, और हम कहते थे बल्ब फ्यूज हो गया है, है ना। हालांकि बहुत महंगे नहीं होते थे बल्ब। फिर आता है निक्रोम वायर। अब जैसा नाम लिखा है, ये कैसी वायर है? एक ऐसे मटेरियल की बनी है जो कि हाई रेजिस्टेंट वायर है। हाँ, ये भी हाई रेजिस्टेंट वायर है, हाई मेल्टिंग पॉइंट है। इस वायर को हम लोग हीटिंग एलिमेंट के रूप में यूज करते हैं। कहां यूज करते हैं? हीटिंग एलिमेंट। तो इसका मतलब है हमारे घर में जहां जहां गर्म करने वाला खाना बनाना है, माइक्रोवेव ओवन में चाहिए, हाँ टोस्टर में चाहिए, ग्रिलर में चाहिए, आयरन प्रेस में चाहिए, घर में हीटर लगाते हैं ठंडी के दिनों में। हाँ देखिए ना कितनी तेज रोशनी दे रहा होता है हीटर। अरे वो निक्रोम वायर है जो रोशनी दे रही है आपको, और छूना मत गलती से, जल जाओगे, करंट आ जाएगा, क्योंकि उसमें बहुत हाई resistance होता है और हाई resistance की वजह से वो हीट हो जाती है, पर क्योंकि उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है इसीलिए वो क्या होती है, टूटती नहीं है। समझ गए ना? तो बहुत सारे अप्लायंसेज हैं, हीटर है, टोस्टर है, अवन है, ग्रिलर है, मैंने बताया है ना, ये सब, इवन आयरन प्रेस है, इन सब में क्या लगी है, निक्रोम नाम के मटेरियल की वायर है। तो वायर अलग अलग है, वायर अलग अलग मटेरियल की हमने अलग अलग पर्पस के लिए इसका यूज किया है। घर में गीजर लगा हुआ है ना आपके, जो पानी गर्म देता है, उसके अंदर भी ये वायर लगी हुई है। आइए अब बात करते हैं एक ऐसे कंडक्टर की जो resistance देता ही नहीं है। हाँ, फिलहाल फिलहाल इसको लैब कंडीशंस में बनाया गया है, नाम है सुपर डुपर कंडक्टर। नहीं नहीं, डुपर नहीं है, सुपर कंडक्टर। एक ऐसा कंडक्टर, एक ऐसा सब्सटेंस जिसमें resistance है ही नहीं, अर्थात जिसमें इनफाइनाइट कंडक्टेंस है। हाँ, उसका कंडक्टिंग प्रॉपर्टी इनफाइनाइट है, कुछ भी कुछ भी वेस्टेज ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं हो रहा है, नंबर ऑफ कोलिजन्स हो ही नहीं रहे हैं उसके अंदर, उसमें इलेक्ट्रॉन पार्टिकल्स इजीली, यस, इजीली पास ऑन हो जा रहे हैं। ऐसा पॉसिबल है at very very low temperature possible है। जैसे कि मरकरी को अगर 4.2 केल्विन तक, बिलो 4.2 केल्विन तक कूल कर दें, कूल कर दें, ठंडा कर दें, तो वो सुपर कंडक्टर बन जाएगा। सिमिलरली लेड को भी कर सकते हैं। बट मैंने कहा ये सब लैब कंडीशन में पॉसिबल है, बाहर ओपन एयर में तो आप इसको क्या करेंगे, इतने कम कंडीशन में रख नहीं पाएंगे। जिस दिन हम सुपर कंडक्टर बना लेंगे, अचीव कर लेंगे नॉर्मल टेम्परेचर पे, रूम टेम्परेचर पर, उस समय बड़े बड़े जायंट जो आप सुपर कंप्यूटर कंप्यूटर्स देखते हैं, बड़े बड़े डिवाइसेस देखते हैं, वो सब छोटे हो जाएंगे। हाँ, वो बहुत छोटे हो जाएंगे क्योंकि सारा एनर्जी लॉस जो वो हो रहा था वो सब खत्म हो जाएगा। और उस एनर्जी लॉस की वजह से खूब सारी हीट पैदा हो रही थी, खूब सारी वायर्स लग रही थी, उन सब की जरूरत खत्म। हाँ, साइंस इस दिशा में काम कर रही है, बहुत तेजी से काम कर रही है सुपर कंडक्टर बनाने में, but let's see, let's hope it is done. अभी हुआ नहीं है। आइए बात करते हैं इलेक्ट्रिक सेल की। जैसा नाम है सेल, आपके घर में लगी है बैटरी, सेल नहीं लगी है। सेल तो वो है जो पेंसिल बैटरी है जो आप यूज कर रहे हैं ना, कहते हैं ना पेंसिल बैटरी या पेंसिल सेल। आपके घर में कोई छोटा रिमोट होगा, उसमें आप पतली वाली बैटरी लगाते हैं। आजकल तो बटन सेल भी आ रहा है। हाँ हाँ, बटन सेल जो छोटे डिवाइसेस होते हैं, टॉर्च की लाइट जो एलईडी लाइट्स होती हैं टॉर्च वाली है ना, या लेजर टॉर्च होती है, उसमें भी छोटे छोटे बैटरीज लगे होते हैं। हम बात सेल की कर रहे हैं। एक सेल एक ऐसा डिवाइस है जिसमें कांस्टेंट पोटेंशियल मेंटेन रहता है through a series of chemical reaction. मतलब उसके अंदर कुछ केमिकल्स पड़े होते हैं जो रिएक्ट करते हैं और इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनाते हैं और ये मेंटेन्ड रहता है। समझ गए? ये होता है एक सेल। क्या है cell? A device in which constant potential difference is maintained between the two terminals. Her cell में दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव टर्मिनल एनोड, एक नेगेटिव टर्मिनल कैथोड। क्या होता है सेल के अंदर? सेल के अंदर केमिकल रिएक्शन टेक प्लेस करता है और वो केमिकल रिएक्शंस करंट पैदा करते हैं, फ्लो ऑफ चार्ज पैदा करते हैं, ठीक है। और केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलती रहती है। ये तो क्लियर हो गया। सेल तो आप जानते थे पहले से ही, है ना। एक एग्जाम्पल से समझते हैं ईएमएफ क्या है। जरा इस डायग्राम को भी देखेंगे तब समझेंगे। एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इस पे न्यूमेरिकल भी है ईएमएफ पे, समझेंगे। ईएमएफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्या है। जब हम बात करते हैं ईएमएफ की, तो ईएमएफ एक तरह का फोर्स है, नाम से समझ में आ रहा है आपको, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है। ये किसी भी सेल, किसी भी सेल जिससे करंट ड्रॉन नहीं किया गया है, अर्थात उसमें से करंट लिया नहीं गया है, कनेक्ट नहीं किया गया है उसको किसी लोड से, एक्सटर्नल डिवाइस से, तो वो जो उसके अंदर पोटेंशियल है वो उसका ईएमएफ है। क्लियर है?
एक सेल है, चलिए मैं समझाता हूं। एक सेल है, अभी इस सेल को किसी से कनेक्ट नहीं किया गया है, समझ गए? सोचो एक पेंसिल बैटरी तुमने लाई है और तुमने अपने पॉकेट में रखी हुई है, कहीं किसी को दिया नहीं है, ना किसी कनेक्शन में, ना बैटरी में लगाया है, ना किसी डिवाइस में, ना रिमोट में डाला है, आपकी जेब में ही पड़ी हुई है। तो उस समय उसका जब हम पोटेंशियल मेजर करेंगे तो वो उसके पोटेंशियल को हम कहेंगे क्या? ईएमएफ। तो when no current, जब करंट उसमें से ड्रॉ नहीं कर रहे हैं, ड्रॉ मतलब निकाल नहीं रहे हैं, तो जो भी potential difference होगा, जो भी potential difference होगा दोनों टर्मिनल के बीच में, एक टर्मिनल ये रहा पॉजिटिव टर्मिनल, एक टर्मिनल ये रहा नेगेटिव टर्मिनल। अब इस टर्मिनल से इस टर्मिनल के बीच में देखिए डॉटेड लाइन है, ये इंडिकेट कर रही है कि इसमें पोटेंशियल आउट वी आउट और इसमें है पोटेंशियल इनसाइड वी इन, वी मतलब पोटेंशियल इन, तो इसके अंदर पोटेंशियल 1.5 है। अब जब हम किसी से कनेक्ट ही नहीं कर रहे हैं, डॉटेड लाइन बता रही है देयर इज नो कनेक्शन। अगर यहां से यहां तक का पोटेंशियल मेजर करते हैं, जिसको हम कह रहे हैं पोटेंशियल आउटसाइड द सेल, वो भी 1.5 है, तो यही है इसका ईएमएफ। समझ गए? क्योंकि अभी कोई लोड से किसी से कनेक्ट नहीं किया गया है। अब ईएमएफ ऑफ वोल्टाइक सेल है 1.008 वोल्ट, डैनियल सेल का है 1.08 वोल्ट अगेन। ठीक है, आपको बताना है EMF of Leclanche cell, EMF of Leclanche cell बताना है, बताएंगे? चलिए वेट करता हूं। आइए बात करते हैं factors affecting the EMF of cell. तो ईएमएफ आप समझ चुके हैं, ठीक है, potential difference होता है जब करंट निकाल नहीं रहे हैं। तो ईएमएफ किसी भी सेल का स्पेशल प्रॉपर्टी है, हर सेल का अपना ईएमएफ है और वो ईएमएफ किसी दूसरे सेल से मैच नहीं करेगा। मतलब two cells have their own EMF, उनकी एक खुद की प्रॉपर्टी है। डिफरेंट डिफरेंट सेल्स का अपना अपना ईएमएफ होता है और ईएमएफ दो चीज पे डिपेंड करता है, उसके अंदर कौन सा मटेरियल यूज किया गया है और इलेक्ट्रोलाइट। ये इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? हर, हर सेल के अंदर जिसके अंदर करंट प्रोड्यूस होता है उसके अंदर एक लिक्विड कंडक्टर होता है, उसका नाम होता है इलेक्ट्रोलाइट। क्लियर है? तो मटेरियल और इलेक्ट्रोलाइट दोनों, दोनों ही अफेक्ट डालते हैं। क्लियर? अच्छा, किस पे डिपेंड नहीं करता है EMF? EMF shape of the electrode, electrode का शेप कैसा है, टेढ़ा है, मेढ़ा है, लंबा चौड़ा है, कुछ नहीं। और किस पे डिपेंड नहीं करता है? उनके डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता है, और इलेक्ट्रोलाइट का कम या ज्यादा होने पे भी ईएमएफ डिपेंड नहीं करता है।
चलिए एक बार ईएमएफ की डेफिनेशन और देखते हैं। इस डेफिनेशन को थोड़ा ध्यान से देखते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, EMF of the cell is defined as the energy spent per unit charge. इससे जो डेफिनेशन है, अब एक फॉर्मूला क्रिएट होता है और सिंबल में एप्सिलॉन, ये ई बनता है, इसे सिंबॉलिकली जो ई लिख रहे हैं ये ईएमएफ का सिंबल है, एप्सिलॉन इसे बोलते हैं, E P I S epsilon या एपिल्सन, ठीक है ना। ये जो एप्सिलॉन है, एप्सिलसन है, ये है W, that is work. देखिए क्या क्लियर लिखा है, वर्क पर यूनिट चार्ज। क्या है? वर्क अपॉन चार्ज। क्लियर है? वर्क अपॉन चार्ज इसका क्या है, क्योंकि वर्क अपॉन चार्ज क्या होता है, वर्क जो होता है वो जूल में मेजर किया गया होता है, चार्ज जो है वो कोलूम में मेजर किया जाता है, और जब जूल पर कोलूम आ जाता है उसको हम वोल्ट बोलते हैं। So one volt is equal to one joule per coulomb. Clear है? क्या कहते हैं, क्लियर है? वन जूल, हाँ, one joule per coulomb is equal to one volt. ठीक है, और एक और फॉर्मूला है, ध्यान से देखिएगा। तो ईएमएफ होता है, सिंबल है, सिंबल है एपिल्सन। ये जो ईएमएफ होता है वो डिपेंड करता है पोटेंशियल, सॉरी टर्मिनल, अ, अ, वोल्टेज पे और वोल्टेज ड्रॉप पे। एक है कैपिटल वी और एक है स्मॉल we. ये जो कैपिटल वी है इसको कहते हैं टर्मिनल वोल्टेज, और स्मॉल we है वो है वोल्टेज ड्रॉप। अब ये जो potential difference, हाँ, ये जो V दिख रहा है वो फॉर्मूला होता है I R, current into external resistance, और वो जो वोल्टेज ड्रॉप है उसका फॉर्मूला होता है अगेन I R, पर उसका स्मॉल आर है अर्थात इंटरनल वाला resistance है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब E का फॉर्मूला क्या बनेगा, इस ईएमएफ का नया फॉर्मूला बन जाएगा I multiplied by sum of R plus R. I stands for current and R plus R that is total resistance. क्या चीज? टोटल resistance को प्लस कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, बन जाएगा। और ये रात सिंबॉलिकली मैंने लिखा। ठीक है, आइए अब समझते हैं कि टर्मिनल वोल्टेज क्या होता है। सिंबॉलिकली क्या लिखते हैं, कैपिटल वी। टर्मिनल वोल्टेज की बात करते हैं। जब कोई करंट ड्रॉ होती है किसी सेल से तो उस समय जो potential difference होता है उनके टर्मिनल्स के बीच में, उसे कहते हैं। याद रखिए करंट ड्रॉ हो रही है, इसका मतलब है इस बार आप करंट किसी लोड को सप्लाई कर रहे हैं। Current is being provided to some load, to some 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 something. समझ गए? जैसे यहां पे देखिए, अब आप इसको देखिए, ये एक सेल है, ठीक है, ये एक सेल है, इसमें वोल्टेज इनसाइड कितना दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है वोल्टेज इन वी, जो इसका वोल्ट है कितना है, 1.5 वोल्ट की ये एक, एक सेल है, और इसका ये resistance अंदर वाला कितना है, 1 ओम। पर जब इसको कनेक्ट कर रहे हैं, ध्यान से देखिए, जब इसको कनेक्ट कर रहे हैं किससे, किसी एक लोड से कनेक्ट कर रहे हैं, देखिए ये रहा, इससे कनेक्ट कर दिया गया है, इसको कनेक्ट कर दिया गया है इसको। तो इस बार क्या हो रहा है, इस बार जो वोल्टेज बाहर जा रहा है, वोल्टेज बाहर जा रहा है, देखिए लोड लगा हुआ है, आर है resistance, लोड लगा हुआ है, कितना करंट जा रहा है, सॉरी कितना पोटेंशियल जा रहा है, 1.33 वोल्ट। तो साफ समझ में आ गया कि EMF is greater than terminal voltage. क्यों? क्योंकि ईएमएफ जब होता है तो करंट ड्रॉ नहीं हो रही थी, और जब करंट ड्रॉ होने लगी तो कुछ ना कुछ करंट वेस्ट होगी इस लोड की वजह से, उसके resistance की वजह से, और इसीलिए वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा। क्लियर है? वोल्टेज कम हो जाएगा। जो कम हो जाएगा, जो वोल्टेज होगा वो उसका, उसको टर्मिनल वोल्टेज कहेंगे, जो भी वोल्टेज होगा उसे कहेंगे टर्मिनल वोल्टेज। तो जब करंट निकालेंगे, ड्रॉन करेंगे, तो जो potential difference होगा उसका नाम होगा टर्मिनल वोल्टेज। अगला वर्ड कौन सा है? Voltage drop. तो जो अगेन वोल्टेज ड्रॉप भी वोल्ट है, तो work done per unit charge, ये तो बात वही हो गई, work done per unit charge हो गया, मतलब वर्क, देखिए सिंबल है छोटा वी, सिंबल है छोटा v, work upon per unit charge, ठीक है। बट अब यहां देखिए क्या कर दिया, it is for carrying the positive charge through the electrolyte. अब इलेक्ट्रोलाइट कहां होता है? सेल के अंदर। तो विद इन द सेल, देखिए एक सेल, एक सेल कुछ इस तरीके से होती है, इसके अंदर दो, दो बड़े बड़े टर्मिनल्स, दो बड़े बड़े प्लेट लगे होते हैं, एक पॉजिटिव होता है, ठीक है, और एक नेगेटिव होता है, ठीक। मैंने समझाने के लिए ड्रॉ कर दिया, पॉजिटिव नेगेटिव। तो अब इसके अंदर जो यहां लिक्विड भरा हुआ है, यहां पर, यहां पर अंदर जो लिक्विड भरा हुआ है ये इलेक्ट्रोलाइट है। कहां इलेक्ट्रोलाइट है? ये जो ब्लू कलर का मैंने जो लिक्विड बनाया ये इलेक्ट्रोलाइट है। अब ये इलेक्ट्रोलाइट यहां से यहां जाते समय क्या होता है, resistance महसूस करता है। इस resistance को कहते हैं इंटरनल resistance. मैंने स्मॉल are से रिप्रेजेंट किया, ठीक है। यहां से इलेक्ट्रोलाइट को यहां जाने में रुकावट पैदा होती है। इस रुकावट किसकी वजह से पैदा होती है? छोटे आर, इंटरनल resistance की वजह से पैदा होती है। क्लियर है?
इंटरनल resistance भी मीनिंग क्लियर हो गया, और इसी इंटरनल resistance की वजह से वोल्टेज ड्रॉप कर जाता है, वोल्टेज कम हो जाता है। क्लियर है? The resistance offered by the electrolyte inside the cell is called as internal resistance. और मेजर किसमें करते हैं? ओम में। अगेन अभी जो इंटरनल resistance है जो कि अंदर था, कहां था वो? सेल के अंदर, दो टर्मिनल्स के बीच में, दो इलेक्ट्रोड्स के बीच में, तो उस पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? चार चीजें। सरफेस एरिया पे डिपेंड करता है, सरफेस एरिया इंक्रीज कर दोगे इंटरनल resistance डिक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब कैसा रिलेशन है? उल्टा, इनवर्स रिलेशन है, एक बढ़ेगा एक घटेगा, ऐसे रिलेशन को कहते हैं इनवर्स रिलेशन। और किस पे डिपेंड कर रहा है? डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रोड। दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं, एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है, एक नेगेटिव होता है। पॉजिटिव को एनोड कहते हैं, नेगेटिव को कैथोड कहते हैं। डायरेक्ट रिलेशन है, जितना डिस्टेंस बढ़ाओगे resistance बढ़ जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को तो यहां से यहां मूव करना होता है भाई, तो इसीलिए डिस्टेंस बढ़ा दोगे इलेक्ट्रॉन का तो resistance बढ़ जाएगा इंटरनल। और किस पे डिपेंड करता है? कौन सा इलेक्ट्रोलाइट यूज कर रहे हैं, उसका नेचर क्या है, तो डायरेक्ट रिलेशन है। और लास्ट में है उसके टेम्परेचर पर, या टेम्परेचर पर इसका इनवर्स रिलेशन है। टेम्परेचर इंक्रीज होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, इंटरनल resistance डिक्रीज होगा। देखिए ये बात उल्टी है, टेम्परेचर हाई होगा इलेक्ट्रोलाइट का तो resistance डिक्रीज हो जाएगा। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, resistance को कंबाइन करते हैं, एक से अधिक वायर को, एक से अधिक रेजिस्टेंट वायर को कंबाइन कर देंगे, क्या बन जाएगा? Combination of resistance. हाँ, कैसे कंबाइन कर सकते हैं? दो बेसिक कॉम्बिनेशन है जो कॉमन कॉम्बिनेशन है, आपको आने चाहिए। एक है वन आफ्टर द अनदर, जैसे मैंने कहा था रेल के डिब्बे की तरह है, जहां एक रेजिस्टेंट वायर खत्म होगी दूसरी इसके पीछे लग जाएगी, और जब दूसरी खत्म होगी तो तीसरी पीछे लग जाएगी, तीसरी के पीछे चौथी लग जाएगी। हम इसे कहेंगे resistance in series, इसको कहते हैं resistance in series. आइए इसके एग्जाम्पल से समझते हैं। अब आप देखिए इसमें तीन रेजिस्टेंट वायर है, एक खत्म हो रही है, रेजिस्टेंस वायर आर वन ए से लेकर के बी तक है, तो जहां ए के बाद बी, ये सिंबॉलिकली बनाया गया है, यही सिंबल आपको यूज करना है रेजिस्टेंट वायर का, ठीक है। वैसे resistance रुकावट होता है इसीलिए जिगजैग दिखा रहा है। तो ये रेजिस्टेंस वायर आर वन है। अब जहां आर वन पहला रेजिस्टेंट वायर खत्म हो रहा है, देखिए सेकंड रेजिस्टेंस वायर वहां शुरू हो जा रहा है, और जहां सेकंड खत्म हो रहा है थर्ड रेजिस्टेंट वायर शुरू हो जा रहा है। And that is why it is called as a series. मैंने कहा था रेल का डब्बा, आपकी लाइन, आप एक के पीछे एक क्या करते हो, असेंबली में जाते हो तो सीरीज में जा रहे हो, ठीक है, वन के पीछे अनदर, अनदर के पीछे अनदर, ठीक है।
तो अब ये सीरीज में क्या होता है, आइए समझते हैं। एक सीरीज को अगर मुझे निकालना हो तो समझने के लिए क्या देखना है। देखिए जब हम बात करते हैं सीरीज की तो देखिए करंट का फ्लो, करंट का फ्लो हमेशा बड़ी डंडी से प्लस वाले से निकलता दिखाई देगा। याद रख लीजिए, रिमेंबर कर लीजिए, डायरेक्शन ऑफ करंट क्या है, इस प्लस वाले से शुरू होता है, बड़ी वाली डंडी प्लस को रिप्रेजेंट करती है। यहां से करंट मूव करता हुआ जा रहा है। अब यहां पे करंट कांस्टेंट होता है, क्या? I that is current is constant. किसमें करंट कांस्टेंट होता है? करंट कांस्टेंट होता है सीरीज में, बात कर रहे हैं सीरीज की। और इसमें V that is potential is potential for the total, इसका किसके बराबर होता है? V1, V2, V3। इसका मतलब है इसका पोटेंशियल तीनों के, तीन रेजिस्टेंट वायर हैं, तीनों के पोटेंशियल के बराबर होता है। और हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, फॉर्मूला क्या पढ़ा था? V is equal to I R। आपको याद होगा हमने formula V is equal to I R Ohm's law में पढ़ा था कि करंट और potential difference directly proportional होते हैं, तो है V is equal to I R है। अब इसमें क्या लगाना है? करंट I जो कि कांस्टेंट है, मतलब सबको सेम करंट मिलेगी, तो I R resistance in series, symbolically series लिख दिया। और V1 तो इसको हो जाएगा I R one. Sir ये I R one क्यों आया? I तो करंट है और करंट कांस्टेंट है, इसका resistance पहले वाले का क्या है, इसका V1 का, और ये है V2 का, और ये है V3 का। इन तीनों का टोटल वोल्टेज, टोटल पोटेंशियल क्या होगा? सम ऑफ ईच के बराबर होगा। इन तीनों के पोटेंशियल्स को ऐड कर देंगे, आ जाएगा। अब देखिए क्या करते हैं, V1 निकाल दिया, V2 क्या निकलेगा, V3 क्या निकलेगा, ये निकलेगा। अब आप देखिए सिंबॉलिकली I कांस्टेंट है, I कांस्टेंट है तो बन जाएगा R1 plus R2 plus R3, और यहां हो जाएगा IRS। अब आप ध्यान से देखिए I दोनों तरफ कांस्टेंट है, सो ये I और ये I कैंसिल हो जाएगा, सो आपका आंसर आ जाएगा। देयरफॉर resistance इन सीरीज, जब भी सीरीज का केस होगा अर्थात रेजिस्टेंट वायर एक के बाद एक लगी होगी, एक के पीछे एक लगी होगी, तो resistance बढ़ जाएगा। इसका मतलब है आपको अगर ज्यादा resistance चाहिए, आपको करंट कम चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा?
Resistance in series लगाना पड़ेगा। फिर से सुन लो, आपके पास तीन रेजिस्टेंट वायर है, एक रेजिस्टेंस दो ओम की है, एक रेजिस्टेंट वायर तीन ओम की है, एक रेजिस्टेंस वायर चार ओम की है। ध्यान सुना आपने, दो ओम, तीन ओम, चार ओम, तीन रेजिस्टेंट वायर है। आपको रेजिस्टेंस ज्यादा चाहिए तो आप तीनों को सीरीज में जोड़ दीजिएगा। मैक्सिमम रेजिस्टेंस कब आएगा? मैक्सिमम रेजिस्टेंस कब आएगा? जब आप तीनों को सीरीज में जोड़ देंगे। That means two plus three plus four, so two plus three plus four gives you nine ohm. आपका रेजिस्टेंस मैक्सिमम नाइन ओम हो पाएगा। समझ में आया? तो if you want maximum resistance and lowest current, याद रखिएगा रेजिस्टेंस मतलब रुकावट होता है, और जब इलेक्ट्रॉन्स में रुकावट होगा तो करंट कम जाएगी, और करंट कम जाएगी तो यस, आपको अपना पंखा धीरे करना है, है ना, ठंडी आ रही है, आप क्या करते हैं, आप अपना जो वोल्टेज, सॉरी, आपके ना पंखे के साथ वो लगा हुआ है रेगुलेटर, क्या कहते हैं, पंखे को कम ज्यादा, रिमोट वाला पंखा है क्या तुम्हारे पास? हाँ चलो उसकी भी बात कर लेते हैं, उसमें भी यही हो रहा है, वो रेजिस्टेंस बढ़ा रहा है और रेजिस्टेंस बढ़ाते ही पंखा स्लो चलना लगेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस और करंट एक दूसरे के इनवर्स होते हैं। रेजिस्टेंस बढ़ाओगे करंट घटेगा। क्लियर? तो, तो अगर आपको क्या करना है, if you want a high current you have to reduce the resistance, और रिड्यूस करने के लिए आपको करना पड़ेगा पैरेलल, पैरेलल, पैरेलल। आइए अब पैरेलल समझते हैं कैसे होता है। सीरीज तो समझ में आ गया, ठीक है। सीरीज को हमने क्या कर दिया, ये जो दिखाया था आपको दिखा दिया derivation, how formula for series is calculated. और सीरीज में मैंने कहा जितनी भी रेजिस्टेंट वायर है बस सबको प्लस करते जाओ, सिंपल है, टोटल रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ जाएगा। और मैंने कहा जैसे जैसे सीरीज में रखते जाओगे सबको ऐड करते जाओ, सिंपली बस खत्म। अब बात करते हैं रेजिस्टेंस इन पैरेलल की। तो जब हम पैरेलल की बात करते हैं तो पैरेलल में जो पैरेलल में जो रेजिस्टेंट वायर्स होती हैं वो वन आफ्टर the other नहीं होती हैं, बल्कि all resistant wire at one places, सबके स्टार्टिंग पॉइंट एक और एंड पॉइंट एक। सोचिए, इमेजिन करिए, मुझे ये तीन वायर हैं, एक, दो और ये तीन। मैंने तीन वायर ले ली आपके सामने, अभी लेता हूं एक बार फिर से। हाँ मेरे पास है ये जो मेरा ना माइक है, ये वायर बन जाएगा, अभी अभी बन जाएगा। एक, दो, तीन, मैंने बना दिया आपके सामने तीन वायर। ये रही तीन वायर, आप देख पा रहे हैं क्लियरली तीन वायर? हाँ जरूर देख पा रहे होंगे तीन वायर। अब तीनों का स्टार्टिंग पॉइंट एक जगह है, एंड पॉइंट एक जगह है, इनको हम कहेंगे पैरेलल। देख लीजिए पैरेलल है तीनों, है ना, तीनों पैरेलल, तीनों दिख रही हैं आपको, वन टू थ्री।
समझ में आया? तो पैरेलल में क्या होता है, पैरेलल में करंट को फ्लो करने के लिए तीन पाथ मिल जाते हैं। क्या? देखिए, करंट यहां से निकल रही है, ये गई करंट। अब एक रास्ता है I one, दूसरा रास्ता है आई टू, तीसरा I three. इस बार करंट कांस्टेंट नहीं है। सो इन पैरेलल, जब पैरेलल होता है, पैरेलल की पहचान समझ गए, सारे कनेक्शंस एट वन पॉइंट हो गए और इसका बिगिनिंग एक पॉइंट पे है और इन सबका एंड भी एक ही पॉइंट पर है। All connections of beginning and end are at one point, इसको हम कहते हैं पैरेलल कनेक्शन। तो अब इसमें फायदा क्या होता है, इसमें करंट को तीन पाथ मिल जाता है। इस बार potential difference कांस्टेंट होता है। इन पैरेलल क्या होता है, V is constant. तो V constant है तो इस बार करंट कैसे निकलेगी, टोटल करंट इस बार that is I is equal to I one plus I two plus I three. मतलब इस बार करंट को तीन पाथ से फ्लो करना पड़ेगा। इस बार करंट के तीन पाथ हैं, इसकी करंट, इसकी करंट, इसकी करंट टोटल करंट के बराबर होगी, इस करंट के बराबर होगी। तो ये करंट तीन डिवीजन्स में ब्रेक हो जा रही है। एक सिंगल करंट जो आ रही है इस पाथ से ए के बाद बी जाने से पहले तीन डिवीजन्स में ब्रेक हो जा रही है। इन तीन I one, I two, I three को ऐड करेंगे तो आपकी टोटल करंट आ जाएगी। अच्छा, अब की रूल भी वही है, V इसका कांस्टेंट है तो V is equal to I R. अगर मुझे इसमें से I निकालना है तो हो जाएगा V upon R. इसका मतलब है इस बार क्या लगेगा, V upon R. इस बार resistance इन पैरेलल है तो सिंबॉलिकली लिख रहे हैं current is equal to V upon R P. और यहां पर पहली करंट के लिए, पहले करंट के लिए फॉर्मूला तो यही लगेगा। क्या फॉर्मूला लगेगा, V upon R one. Sir ये formula V upon R one कैसे आया? तो मैंने बताया कि V is equal to I R होता है, और अगर मुझे इसमें V upon R कर दें तो I आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, आएगा कि नहीं आएगा? यही फॉर्मूला लगा रहा हूं। V upon R one, I one आ जाएगा। आई टू कैसे आएगा, V upon are to, और I three आएगा V upon are three. ध्यान से देख लीजिए, क्लियर हो जाएगा। अब आप देखेंगे इसमें V constant होने वाला है, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. V constant कर लिया, कॉमन कर लिया मैंने, और यहां पर है V upon R resistance in parallel. ये V ये वाला V और ये वाला V कैंसिल हो जाएंगे, सो आपके पास फॉर्मूला बन जाएगा one upon resistance in parallel is equal to reciprocal, sum of reciprocal of all resistance, sum of reciprocal of all resistance. तो one upon R one plus one upon R two plus one upon R three n times, जितनी टाइम्स होता सबको प्लस कर देते तो मेरा आंसर आया था वन अपॉन आर पी। और ये आंसर भी रेसिप्रोकल में आएगा, जो आंसर आएगा उसका भी आप रेसिप्रोकल कर देंगे। चलिए एक एग्जांपल फिर से करते हैं। एक रेजिस्टेंट वायर है आपके पास टू ओम की, एक रेजिस्टेंस वायर है तुम्हारे पास थ्री ओम की, और एक रेजिस्टेंस वायर है तुम्हारे पास फोर ओम की। सो टू टू ओम, थ्री ओम, फोर ओम। आपको बताना है अगर ये तीनों को पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो रेजिस्टेंस कितना आएगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आएगा। Calculate me and tell to me, बताना है इमीडिएटली, अभी बताना है तुमको। क्लियर है? बताओ मुझे, जब तक मैं आपको आगे ले चलता हूं। बात करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी की, इलेक्ट्रिकल पावर की। तो हमारे पास बहुत सारे डिवाइसेस हैं घर में जिनका हम यूज कर रहे हैं। अब आप यूज करिए गीजर की बात करिए मुझसे। एक गीजर, गीजर क्या करता है? हीट प्रोड्यूस करता है। आप देते हैं करंट, उसके अंदर लगा होता है निक्रोम, उसके अंदर लगा होता है एक हीटिंग एलिमेंट, वो हीट कन्वर्ट कर देता है उस करंट को, तो कन्वर्ट करता है electric energy to into heat energy. अब आप बात करिए मुझसे बल्ब के फिलामेंट की, वो क्या करता है? उसके अंदर लगा होता है टंगस्टन, वो हीट लेता है और लाइट एंड हीट दोनों प्रोड्यूस करता है, या लाइट भी पैदा करता है, ध्यान दीजिएगा। और आप एग्जांपल लीजिए एक जूसर मिक्सर ग्राइंडर का। जूसर मिक्सर, उसके अंदर एक गोल घूमने वाला डिवाइस लगा होता है, वो होता है मोटर। तो वो क्या करता है? करंट लेता है। आप उसको करंट देते हैं जूसर मिक्सर ग्राइंडर को, जब आप ऑन करते हैं तो वो करंट क्या करता है? मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, अर्थात उसमें पार्ट मूव करता है। तभी तो पंखा चल रहा है, गीजर चल रहा है, हाँ सॉरी मोटर चल रहा है, है ना, उसके अंदर गोल चीजें घूमने घूम रही है ना। वॉशिंग मशीन में भी देखिए तो वहां पर क्या हो रही है? मैकेनिकल एनर्जी पैदा हो रही है। और तीसरा एग्जांपल लेता हूं, तीसरा सॉरी नेक्स्ट एग्जांपल लेता हूं इलेक्ट्रोलाइट का। अगर एक करंट पास कर दें इलेक्ट्रोलाइट पे, एक लिक्विड कंडक्टर को कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट पे, तो वहां पे केमिकल एनर्जी प्रोड्यूस जाती है। ठीक है, चलिए बात करते हैं एनर्जी की। तो मेजरमेंट ऑफ एनर्जी, ध्यान दीजिएगा, एनर्जी इज वर्क, है ना। potential difference में भी डेफिनेशन में यही बताया था। जब हम बात करते थे पोटेंशियल की, वी की बात करते थे, तो बात करते थे एनर्जी अपॉन चार्ज। इसी वी जिसको हम वर्क कहते हैं आम भाषा में, यही है एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। अब एनर्जी का फॉर्मूला हो जाएगा पोटेंशियल इनटू चार्ज। ये रहा वो फॉर्मूला, कहां से आया? W is energy, work मतलब एनर्जी होता है, is equal to potential into charge. याद रखिएगा Q का भी एक फॉर्मूला है, Q का फॉर्मूला है I upon T, ठीक है। तो अब जहां पर Q लिखा है उसके बदले IT लिख सकते हैं, तो W is equal to V I T। कैसे बन गया? जहां पे Q लिखा है उसके बदले Q का फॉर्मूला लिख देंगे IT, so V I T। तो आपके पास एनर्जी का दो फॉर्मूला हो गया, पहला फॉर्मूला हो गया एनर्जी का फॉर्मूला पोटेंशियल इनटू चार्ज, और दूसरा फॉर्मूला हो गया potential into current into time, ठीक है। अब बात करते हैं वर्क एनर्जी, एनर्जी की बात करते हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी की बात करते हैं। तो इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होती है? Electric energy is supplied by the source in a power, yes, in a current for a time, तो इसीलिए लिखा है वी आई टी, ठीक है। अब आते हैं इसी से कोरिलेटेड फॉर्मुलेज डिराइव करते हैं। अब हमको V का फॉर्मूला I R मालूम है और हमने W का फॉर्मूला अभी आपको बताया वी आई टी। तो अब हम यहां पर V के बदले I R लगा सकते हैं, हाँ लगा सकते हैं, क्योंकि V की वैल्यू होती है I R। तो यहां पुट कर दो तो हो जाएगा I स्क्वायर आर टी, क्योंकि V के बदले क्या लगा दिया I स्क्वायर। I स्क्वायर कैसे आ गया, एक I ये भी है, समझ गए। और यहां तो दोबारा क्या कर सकते हैं, एक और फॉर्मूला लगा सकते हैं। अब हम V W वर्क का या एनर्जी का फॉर्मूले के बदले क्या लगा रहे हैं, I की वैल्यू लगा दे रहे हैं। I की वैल्यू देखिए क्या हो जाएगी, इससे I की वैल्यू हो जाएगी V अपॉन R हो जाएगी I की वैल्यू। तो लगा दीजिए I के बदले क्या, W upon sorry V upon R का स्क्वायर आर टी। देखा ना, बन गया ना फॉर्मूला। इससे एक आर कट जाएगा तो फॉर्मूला हो जाएगा V square upon R multiplied by multiplied by T। ये रहा फॉर्मूला, क्लियर है। और एनर्जी को मेजर किसमें करते हैं, ये डिराइव करने का तरीका है, फॉर्मुलेज अलग अलग बना सकते हैं। अच्छा, एनर्जी को मेजर करेंगे, वर्क को मेजर करेंगे जूल में, ठीक है। Power, rate at which the energy is supplied, keyword है रेट। क्या है कीवर्ड? जिस रेट से एनर्जी को सप्लाई किया जा रहा है उसे कहते हैं इलेक्ट्रिक पावर। और पावर मतलब एनर्जी अपॉन टाइम। देखिए कीवर्ड क्या है, रेट। मैंने कहा था जैसे ही रेट वर्ड आ जाता है आप समझ जाया करिए अपॉन टाइम। हाँ, इससे पहले हम लोग ने करंट में भी डेफिनेशन में पढ़ा था, आई की डेफिनेशन पढ़ा था चार्ज अपॉन टाइम, याद होगा। चार्ज पर यूनिट टाइम को कहते हैं करंट, याद है। तो उसी तरह से रेट, रेट शब्द आएगा अपॉन टाइम, क्लियर। अब देखिए फॉर्मूला हम लोग डिराइव कर लेंगे, क्या निकल रहा है ये फॉर्मूला बन जाएगा कि नहीं? अरे रबर से तो मिटा दे।
फॉर्मूला बन जाएगा आपका, आप ये सारे फॉर्मूले बन जाएंगे। चलिए मैं बना देता हूं फॉर्मूला। तो power is equal to W upon T, work upon time, और या तो वी आई, ठीक है। और पावर का ऐसा यूनिट क्या है? वॉट। क्या है? जेम्स वॉट नाम के एक महान साइंटिस्ट थे जिन्होंने स्टीम इंजन को डेवलप किया था, हाँ, उसी के नाम से रखा गया है वॉट, ठीक है। अब आता है वन वॉट की डेफिनेशन मुझसे पूछेंगे तो कहूंगा वन वॉट वो पावर है जो एक करंट एक एम्पियर में फ्लो करने पर वन वोल्ट के पोटेंशियल पे, क्योंकि फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है पावर का? पावर का फॉर्मूला है वी आई। यहां पे वी क्या है? वी है वन वोल्ट पोटेंशियल और आई क्या है? वन एम्पियर का करंट, तो पावर बन जाएगा वन वॉट। क्लियर है? बड़ा यूनिट क्या हो जाएगा? किलोवाट, मेगावाट, गीगावाट, ठीक है, बड़े यूनिट पे कन्वर्ट कर सकते हैं। अच्छा, हमारे घर में जो बिजली आती है, आपके और मेरे घर में जो बिजली आती है वो बिजली का मीटर नापता है। तुम्हारे घर के बाहर वाली दीवार पर, सबसे बाहर वाली दीवार पर बिजली वालों ने एक बिजली का मीटर लगा रखा है। या आपके घर में शायद बहुत सारे लोगों ने क्या किया, बिजली का एक कबर्ड भी बना दिया है जिसके अंदर बिजली का मीटर रखा हुआ है, जहां बाहर से लाइव वायर आपके घर में एंटर करती है पोल से। देखा है आपने? वो बताता है आपके घर में कितनी बिजली खर्चा हो रही है, कितनी आप बिजली कंज्यूम कर रहे हैं। यस, तो वो जो मीटर है वो इलेक्ट्रिक एनर्जी मेजर करता है। किसमें मेजर करता है? जूल में। नहीं नहीं नहीं, जूल बहुत छोटा यूनिट है, वो मेजर करता है किलोवाट आवर में। आपको और मुझको जो कमर्शियल बिजली है, अर्थात जो हम बिजली खरीद रहे हैं, वो किलोवाट आवर में चाहिए, ठीक है। तो अगर बिजली को मेजर करना है, पावर को मेजर करना है, तो वर्क मतलब एनर्जी, ये डब्ल्यू क्या है? Energy. Energy is power into time. तो पावर को अगर हम वॉट में मेजर करें और टाइम को सेकंड में करें तो वॉट पर सेकंड आ जाएगा, जो कि बहुत छोटा यूनिट है, जो कि जूल है, ठीक है। बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये तो बहुत छोटा यूनिट है, पर हमने क्या कहा, हम लोग बड़ा यूनिट इस्तेमाल करते हैं, हम लोग वॉट आवर नहीं किलो वॉट आवर इस्तेमाल करते हैं। चलिए एक वॉट आवर को समझ लेते हैं। वन वॉट आवर कैसे आया? One watt hour is equal to one watt into three thousand six hundred seconds, ठीक है। सो इसीलिए हो गया वन वॉट आवर किसके बराबर हो जाएगा? थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड जूल्स के बराबर। क्लियर? कैसे आया, समझ में आया? अब इसी को किलोवाट में चेंज करना होगा तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई और हो जाएगा। क्या चीज? मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड और कर देंगे, क्योंकि क्या वर्ड है? किलोवाट। वॉट आवर को किलोवाट करना है, तो थाउजेंड आने से कितना जीरो हो जाएगा? यस, three six zero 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 zero. अब इसमें क्या करना है, मुझे स्टैंडर्ड फॉर्म में इसको कन्वर्ट करना है, तो यहां डेसिमल लगाएंगे, तो यहां डेसिमल लगाएंगे 3.6, तो कितना बचा? एक दो तीन चार पांच छह, इसीलिए लिखा टेन टू द पावर छह जूल। ये है हमारा वन किलोवाट आवर। आम भाषा में समझेंगे, अगर मेरे पास कोई डिवाइस है जिसमें एक किलोवाट की बिजली का पावर लगता है, समझाने के लिए कहते हैं कि मेरे पास एक गीजर है, क्या मेरे घर में एक गीजर है, उस गीजर की पावर है वन किलोवाट, मतलब एक हजार वॉट। अब उस एक हजार वॉट वाले गीजर को एक घंटे तक चला दो, क्या एक घंटे तक एक किलोवाट वाले डिवाइस को यूज कर लो, तो जितनी एनर्जी, जितनी एनर्जी वो कंज्यूम करेगा उसको कहेंगे वन किलोवाट आवर। समझ गए? हमारे घर में वन किलोवाट आवर के यस यूनिट्स को बिजली का कमर्शियल यूनिट कहते हैं। और जब रेट निकालना होता है, जब बिजली का बिल निकालना होता है, तो इसी से निकालते हैं। किलोवाट आवर जितना यूनिट होता है उसको आम भाषा में हम लोग यूनिट बोलते हैं, उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं गवर्नमेंट का रेट से। अगर किसी डिवाइस में, सोचिए कोई अप्लायंस है, कोई बल्ब है, कोई भी डिवाइस है, उसमें लिखा हुआ है हंड्रेड वॉट डैश टू ट्वेंटी वोल्ट, तो मैंने बताया था हमारे पूरे भारत में जो करंट सप्लाई है, potential difference है हर घर में, वो टू ट्वेंटी वोल्ट का है। ये हमारा क्या है? Potential difference at each home. और ये हंड्रेड वॉट क्या बता रहा है? पावर बता रहा है, ठीक है ना। तो अगर क्या लिखा है किसी डिवाइस में, किसी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस में ये लिखा है, इसका मतलब है कि उसके अप्लायंस को दो सौ बीस वोल्ट की सप्लाई में चलाएंगे। क्या होगा अगर दो सौ पचास वोल्ट की चलाएं, दो सौ साठ वोल्ट की चलाएं, तीन सौ वोल्ट में चलाएं? अरे डिवाइस उड़ जाएगा भाई। दो सौ बीस वोल्ट उसकी कैपेसिटी है, समझ गया ना। ज्यादा वोल्ट दोगे तो हाँ फ्यूज हो जाएगा, उड़ जाएगा, समझ गए। तो अगर कोई दो सौ बीस वोल्ट के पावर सप्लाई, जो कि मैंने कहा हमारे तुम्हारे सबके घरों में पूरे भारत में दो सौ बीस वोल्ट सप्लाई है, इसमें इलेक्ट्रिक पावर वो कितना कंज्यूम करता है? हंड्रेड वॉट। अगर दो सौ बीस वोल्ट, दो सौ बीस वोल्ट का सप्लाई दोगे तो वो सौ वॉट कंज्यूम करेगा, ठीक है, मतलब हंड्रेड जूल की एनर्जी कंज्यूम करेगा एक सेकंड में। अच्छा, resistance भी नाप सकते हैं, सेफ लिमिट भी नाप सकते हैं। resistance का फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर अपॉन पी, ठीक है, या ऐसे कहें जितना भी वोल्टेज दिया हुआ है उसका स्क्वायर कर दो, डिवाइडेड बाय द पावर कर दो, ठीक है।
आइए बात करते हैं आई की, करंट की। The value of I is the safest value of the current which can pass through the appliance. तो अब सेफ करंट क्या है? ये है formula I, that is the safest current for an appliance. अगर ऐसे लिखा है 100 वॉट 220 वोल्ट ऐसे लिखा है तो आप उसमें बहुत आराम से resistance निकाल पाएंगे। कैसे resistance निकालेंगे? Resistance का फॉर्मूला मैंने अभी जस्ट दिखाया, resistance is equal to V square upon P. आपके पास V है, आपके पास P है, ये है V, ये है P, कर लेंगे resistance. और अगर करंट निकालना होगा तो तब आ जाएगा पावर अपॉन वोल्टेज। बड़े आराम से इसका भी करंट निकाल देंगे। I is equal to power, मेरे केस में है पावर 100, ये रहा पावर अपॉन V 220, divide कर देंगे, उतना एम्पियर आ जाएगा। समझ में आया सेफ करंट कैसे निकालते हैं? अगर किसी अप्लायंस में ये नंबर लिखा हो तो आप resistance भी निकाल सकते हैं उसका, और उसका सेफ लिमिट ऑफ करंट भी निकाल सकते हैं। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि हमारे घर में जो बिजली आ रही है, जो हम बिजली खरीद रहे हैं, वो यूनिट में खरीद रहे हैं, पर यूनिट को बोलते हैं किलोवाट आवर। क्या? Kilowatt hour. तो और वन किलोवाट आवर की वैल्यू होती है power in kilowatt into time, ठीक है। और बिजली मेजर करना हो, दाम देना हो बिजली वालों को, तो मैंने कहा जितनी यूनिट हम कंज्यूम कर रहे हैं, अगर हम 100 यूनिट बिजली कंज्यूम कर रहे हैं एक महीने में, वैसे 100 तो नहीं करते हैं, उसे बहुत ज्यादा करते हैं हम और आप, क्योंकि घर में बहुत डिवाइसेस लगे हुए हैं ना आजकल, तो जितनी यूनिट कर रहे हैं बिजली इंटू इंटू कॉस्ट, ठीक है, बिजली कंपनी इसका कॉस्ट डिसाइड करती है, ठीक है। अब आता है हीटिंग इफेक्ट। ऐसा माना जाता है कि अगर करंट, resistance और टाइम, हाँ, इन तीनों को पता कर लें तो हम हीटिंग इफेक्ट को पता कर सकते हैं। हीटिंग इफेक्ट एक तरह की एनर्जी है, ठीक है। तो H that is energy, that is heating effect, वो किस पर डिपेंड करती है? I square R T. I stands for current, so heating is square of the current. जितना करंट कहोगे उसका स्क्वायर टाइम्स कर दोगे उतनी एनर्जी हीटिंग इफेक्ट पता है। और किस पे डिपेंड करती है? Resistance पे डिपेंड करती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शन है। Higher is the resistance, higher is the heating energy. And last T, that is time, so directly proportional to time. तो अगर करंट को मेजर करते हैं हम लोग एम्पियर में, resistance को मेजर करते हैं ओम में, और टाइम को सेकंड में मेजर करते हैं, तो आपके पास जो एनर्जी आती है वो जूल में आती है, क्योंकि मैंने कहा था हीट एनर्जी एनर्जी है और एनर्जी वर्क है, और वो मेजर करते हैं जूल में, ठीक है। And this is called as Joule's law of heating. So Joule law of heating states that H is equal to I square R T. हाँ, I square R T Joule's law of heating है। ये हेल्प करता है किसी भी डिवाइस की हीटिंग वैल्यू को, एनर्जी लेवल को जानने में।
I am very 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 sure कि आपने मुझसे वो क्वेश्चन वेट किया होगा कि सर वो जो दो रेजिस्टेंट वायर था उसका आंसर क्या होगा। आइए देखते हैं फिर से जो मैंने क्वेश्चन बिगनिंग में छोड़ा था, आइए खत्म करते हैं उसको। ये रहा वो जवाब। आपको V versus I graph मैंने डिस्कस किया था, याद करिए, मिस किया क्या आपने वाला पोर्शन? मिस किया तो फिर पीछे जाके देखिए, मैंने वहां पे आपसे क्वेश्चन पूछा था और मैंने कहा था लास्ट में इसका आंसर आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो V versus I graph में दो वायर्स का, दो, दो आपको क्या दिख रही हैं, ये, ये वैल्यूज दिख रही हैं, एक A दिख रही है और एक B। आपसे पूछा था कि resistance किसका ज्यादा होगा, तो आपका जवाब होना चाहिए resistance will be higher in A, higher than resistance in B। Sir आपको कैसे मालूम resistance B का कम होगा? एक तो पहचान है V versus I graph क्या बताता है, स्लोप जो उसका क्या बताता है, resistance बताता है। तो, तो ध्यान से सुनिएगा, A का resistance हाई होगा क्योंकि A स्टीपर लाइन है। क्या स्टीप है, तिखी लाइन है, तिरछी लाइन है, और ये जेंटल लाइन है। चलो एक नंबर से समझाते हैं, एक नंबर लेते हैं, चलो नंबर लेते हैं V का 40, ठीक है, potential difference 40 ले लिया। ध्यान से देखिएगा, मैं साबित करूंगा अभी। और इसको टच करते हैं पहले A को, जब A को टच किया यहां पर तो यहां से ये नीचे बेंट हो रही है, ये V है हमारा potential difference है Y axis पे, और ये रहा हमारा करंट X axis पे। करंट है 10। अब मुझे यहां का resistance निकालना है। Resistance for A will be V upon I, that is 40 upon 10, that is 4 ampere, sorry 4 ohm. हो गया पहला resistance. अब आगे बढ़िए, आगे देखिए, अब इसी पॉइंट पर जब V 40 है, B को यहां टच कर रहे हैं, और इस बार टाइम जो है, इस बार सॉरी टाइम बोला, करंट जो है वो 40 ओम बन गया है। देखिए इस पर, इसको ध्यान से देखिए, resistance फॉर B क्या हो जाएगा, V upon I, इसका V है 40, इसका I भी है 40, डिवाइड करेंगे आ जाएगा 1 ओम। क्या आ जाएगा, 1 ओम। सो हेंस प्रूव, क्या प्रूव कर दिया मैंने कि resistance A का ज्यादा है B से। क्लियर है, वेरी क्लियर है। So this brings to the end of the entire lesson, और आपके सारे मेजर सब्जेक्ट यही कवर हो रहे हैं, आपके गूगल सर में कवर हो रहे हैं, आपके लिए डेडिकेटेड बुक हमने लाई है। हाँ, आप स्क्रीन पे चेक करेंगे, अभी अभी स्क्रीन पे चेक करेंगे, कहां पर आप हमारे मैसेज में चेक करिए, अभी क्या बोलते हैं उसको, चैट बॉक्स में चैट होता है ना, मैसेज में चेक करेंगे, आपको हमारे second channel sir tarun rupani shorts का भी जिक्र मिल जाएगा। हमने इसको पिन कमेंट में रखा, ये एक्सक्लूसिव जी हां आपके लिए बनाया गया ये नया चैनल है जिसमें हम ढेर सारे साइंस से रिलेटेड छोटे वीडियोस, शॉर्ट वीडियोस डाल रहे हैं। इसमें नो बकवास, ओनली आपसे रिलेटेड या मेरे पर्सनल लाइफ से रिलेटेड वीडियोस होंगे। मिलते हैं, बाय, टेक केयर। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज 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 सब्सक्राइब कर लेना। बाय।